हेलो एवरीवन, स्वागत है सभी का हमारे मैराथन सेशन में। सो आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे और जो आपकी तैयारी है वो थोड़ी बिल्कुल आखिरी लेवल तक पहुंच चुकी होगी, क्योंकि अभी बस एक महीना बच गया है जब एचएस की जो तैयारी करें स्पेशली आपका एग्जाम आने को, ठीक है, तो उसमें आपका जो करंट अफेयर है वो सबसे मेन रोल अदा करता है, क्योंकि जो आपके मेनली टॉपिक होते हैं वो करंट अफेयर से जोड़ के ही पूछे जाते हैं। तो उसी को मद्देनजर रखते हुए बाकी सारे एग्जाम की तैयारी भी आपकी इसके साथ ही हो जाएगी। तो बट स्पेशली जो एचएस की तैयारी कर रहे हैं या एनटी एलाइट की सोच रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए एक से डेढ़ साल के जो एमसीक्यूज होते हैं या फिर एक से डेढ़ साल के जो करंट अफेयर होते हैं वो करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। तो उसी लिए उसी को मद्देनजर रखते हुए हम ये करंट अफेयर का सेशन आपके लिए लेके आते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे September एंड October 2022 के current affairs को, जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, ठीक है। आप किसी भी एग्जाम की चाहे तैयारी कर रहे हैं, आपको पता है पिछले एक साल का तो करंट अफेयर पूछा ही जाता है, तो कोई भी अगर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप, कोई भी एग्जाम हो, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। एंड गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग सभी को। तो सभी ने सेशन को शेयर कर देना है और लास्ट सेशन लगाना है, मैराथन सेशन होने वाला है। जल्दी से जल्दी सभी ने क्वेश्चंस पढ़ने हैं और उनका आंसर देने की कोशिश करनी है, ठीक है, ताकि आपके क्वेश्चंस का वो जो कंप्लीट भी हो जाए और साथ में जो सेशन है वो भी थोड़ा सा जल्दी कंप्लीट हो जाए, क्योंकि थोड़ा जितना लंबा खींचेगा उतना फिर आप भी थोड़ा सा होता है कि हमें जल्दी जल्दी खाना वगैरह खाना है। तो सभी ने लास्ट सेशन को लगाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज के सेशन को। तो सेशन को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा अगर कोर्स के बारे में बता दिया जाए तो जैसे आपको पता है हमारा जो पटवारी HP Patwari का ये कोर्स है ये 27 जुलाई से लॉन्च हो चुका है। तो इसके लिए हमने आपको एक वीक का टाइम और एक्सटेंड कर दिया है, जहां पे हमने एक वीक तक जहां जो भी कोर्स को बाय करना चाहता है वो बाय कर सकता है। एक वीक के बाद ये जो कोर्स में एंट्री है, एनरोलमेंट है, इसको बंद कर दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि 150 का ये बैच बनाया जाएगा, तो ये जो मार्क है ये पूरा होने वाला है। तो अभी भी जो ज्वाइन करना चाहता है HP Patwari के बैच को, क्योंकि एक हजार से प्लस बैलेंसी यहाँ वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिल सकती है, तो कोई भी ज्वाइन करना चाहता है हमारे इस कोर्स को, बारह सौ रुपए में आपको ये कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है। सारा यहाँ पे आपको अप टू डेट सारा सिलेबस प्रोवाइड किया जाएगा, आपका डाउट सेशन भी लाइव लिया जाएगा। आपको कोई भी जानकारी चाहिए, ठीक है, कोई भी डाउट है, हम आपसे आप हमसे कभी पूछ सकते हो हमारे नंबर पे कॉल करके या मैसेज करके, ठीक है। उसके अलावा डाउट सेशन तो हम आपका लिया जाता है हर सैटरडे को, ठीक है। तो जिसको भी ये बाय करना है बारह सौ रुपए में आपको ये कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। गुड इवनिंग जी। उसके अलावा अगर बात की जाए हमारे टीजीटी आर्ट्स के बैच थ्री के बारे में और HP एनटी लाइट के बारे में, तो ये बैच भी अभी रनिंग में चल रहे हैं, तो इनको भी अगर कोई बाय करना चाहता है, ठीक है, अभी भी लेट नहीं हुए हो, आप इसको कवर कर लोगे चार पांच दिन में, अगर आप थोड़े से अगर फ्री हो, अगर आप फुल्ली वर्क नहीं कर रहे हो, ठीक है, मतलब अगर आप बिल्कुल तैयारी कर रहे हो तो आप दो तीन दिन में कवर करके बाकी जो सेशन है उनके साथ ही आप आपको ये सेशन मिलने शुरू हो जाएंगे। तो अगर किसी को चाहिए है तो आपने करना क्या, Nimbus career app पे जाना है, डेमो सेशन लगाने हैं, उसके बाद आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको ये जो कोर्सेज है इनको बाय करना है या नहीं करना है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को पहले क्वेश्चन से। तो सभी ने देखो जल्दी से आंसर देने हैं, क्वेश्चन पढ़ना है और आंसर देने हैं, ठीक है। बात करते हैं पहले क्वेश्चन के बारे में। तो बोला है कि who has launched the book Ambedkar and Modi reforms idea performance implementation. तो ये बुक के बारे में बोला हुआ है, ठीक है, अंबेडकर को मोदी जी से रिलेट किया हुआ है। तो यहाँ पे बोला है कि Ambedkar and Modi reforms ideas performance implementation, ये जो पुस्तक है ये किसने लॉन्च करी है, ठीक है। तो आपसे पूछा हुआ है कि बुक किसने लॉन्च करी है, तो ऑप्शन नंबर ए नरेंद्र मोदी ने लॉन्च करी है, बी है आपका रामनाथ कोविंद ने लॉन्च करी है, सी है आपका एम वेंकैया नायडू ने करी है, या आपका डी है द्रौपदी मुर्मू ने लॉन्च करी है। तो किसने ये बुक लॉन्च करी है आपसे पूछा गया, क्योंकि आपको पता है मिसलेनियस क्वेश्चन में आपके बुक्स एंड ऑथर के बारे में पूछा जाता है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट बुक्स है उनके बारे में आपसे पूछा जा सकता है, तो अपना आंसर देना, इसका आंसर क्या हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे जो आंसर देखने को मिलेगा ऑप्शन नंबर बी रामनाथ कोविंद, जो हमारे फॉर्मर क्या रह चुके हैं, प्रेसिडेंट रह चुके हैं इंडिया के, उन्होंने इस बुक को लॉन्च किया है। तो आपने याद रखना आंसर क्या हो जाएगा, option number B Ramnath Kovind will be the right answer, ठीक है। बढ़ते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। तो यहाँ पे देखो पूछा जा रहा है आपसे कि which state of India hosted the hockey world cup 2023। तो आपको पता है कि हॉकी वर्ल्ड कप 2023 हो चुका है, तो ये कौन सी स्टेट में किया गया था, आपको ये आंसर देना है। तो कहां पे किया गया था, उड़ीसा में, महाराष्ट्र में, गुजरात में या दिल्ली में? तो कहां पे देखने को मिला था आपका जो हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था 2023 का, तो ये आपने आंसर देना सभी ने कि कहां पे देखने को मिला था। तो आंसर आने शुरू हो गए हैं, तो आंसर है इसका ऑप्शन नंबर है ओडिशा, ठीक है। ओडिशा में आपका वर्ल्ड कप देखने को मिला था 2023 का, ठीक है। तो मतलब जब हुआ था तो ये उड़ीसा में इसको देखने को मिला था, तो ये आपने ध्यान रखना है। आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर ए। क्या सभी को बफर देखने को मिल रहा है यहाँ पे? बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो अगला क्वेश्चन है आपका डे से रिलेटेड। तो आपको पता है जो अलग अलग डेज होते हैं जो आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस रखते हैं, वो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे डेज से क्वेश्चन है कि वर्ल्ड हिंदी दिवस जो सेलिब्रेट किया जाता है वो कौन सी डेट को किया जाता है, तो कब किया जाता है, September 13 को, September 14 को, September 12 को या September 15 को। तो कब मनाया जाता है आपका विश्व हिंदी दिवस, ठीक है। तो इसका आंसर देना सभी ने कब मनाया जाता है, तो देखो ये देखने को मिलता है आपका ऑप्शन नंबर बी September 14 को आपका हर साल मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। तो आपने ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका option number B will be the right answer. अगला क्वेश्चन आपका रिलेट करता है, ठीक है, एक फेस्टिवल से, इसका नाम है आपका Rosh Hashanah festival belong to which community, ठीक है। तो एक फेस्टिवल है, तो आपसे पूछा हुआ है कि कौन सी कम्युनिटी को बिलोंग करता है, कौन सी कम्युनिटी है। तो आपको पता है अलग अलग कम्युनिटीज हमारे देश में देखने को मिलती है, हिंदू, सिख, मुस्लिम, ईसाई, जैन, ठीक है, तो क्रिश्चियंस, तो आपको अलग अलग देखने को मिलते हैं। तो पूछा हुआ है कि आपका जो ये शेर हशना उत्सव है ये किस समुदाय से संबंधित है, जूइश से है, बुद्धिस्ट से है, जैन से है, हिंदू से है, तो किससे संबंध रखता है ये? तो देखो ये आपका संबंध रखता है option number option number A आ रहा है मैक्सिमम बच्चों का, बहुत ही बढ़िया। देखो आंसर बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर ए मतलब जूइश कम्युनिटी से संबंध रखता है आपका ये त्योहार। तो याद रखना आपने शेर हशना उत्सव, आई थिंक तो ये आपका जो न्यू ईयर है उनका ये जो नाम है ये न्यू ईयर के उत्सव से रिलेट करता है, ठीक है। उनका जो न्यू ईयर है उसको ये बोला जाता है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है शेर हशना उत्सव को।
अगला बात करते हैं फिफ्थ क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि विच इंडियन स्टेट और UT launch the country's first virtual school. ठीक है, तो कंट्री का जो पहला वर्चुअल स्कूल है, तो आपको पता है कोविड के टाइम पे बहुत सारे बच्चों का जो एजुकेशन लेवल है वो नीचे देखने को मिला है। ठीक है, तो एजुकेशन लेवल नीचे देखने को मिला, इसका रीजन क्या है? क्योंकि हमारे पास ऑनलाइन फैसिलिटीज प्रोवाइड नहीं थी। ठीक है, तो उनको ही देखते हुए किस कंट्री ने, किस किस स्टेट ने पहला क्या खोल दिया है, वर्चुअल स्कूल ओपन कर दिया है। तो किसने किया है? न्यू दिल्ली ने, कर्नाटका ने, तेलंगाना ने या फिर केरला ने। तो किसने किया, ये आंसर देंगे जल्दी सारे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए डी, तो यहाँ पे देखो आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। तो न्यू दिल्ली, ठीक है, अरविंद केजरीवाल आपको पता ही है, तो दिल्ली का जो एजुकेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है इसको बहुत ही बढ़िया बनाया गया है। ठीक है, तो ये आंसर क्या आ जाएगा आपका, New Delhi will be the right answer. ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पे आपसे देखो क्या पूछा जा रहा है कि who has been appointed as India second chief of defence staff. ठीक है, तो आपको पता है जो पहले पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे उनका क्या नाम क्या था, बिपिन रावत जी थे। अगर बात की जाए कि किनको सेकंड अपॉइंट किया गया तो ये आपने आंसर देना है अनिल चौहान को, विवेक राम चौधरी को, हरि कुमार को या मनोज मुकुंद नरवणे जी को। तो किनको बनाया गया है दूसरा चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ? ठीक है, तो ये आपने आंसर देना है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सारे आंसर देंगे। तो देखो ऑप्शन नंबर ए देखने को मिल रहा है यहाँ पे। ठीक है, option number A Anil Chauhan, ठीक है, will be the right answer. ठीक है, अनिल चौहान है हमारे देश के जो सेकंड हमारे chief of chief of defence staff देखने को मिले हैं। तो आंसर आ जाएगा आपका option number A will be the right answer. अगला क्वेश्चन है आपका कि which country is the host of World Water Congress and Exhibition 2022। तो विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 का मेजबान कौन सा देश है? तो किस देश ने इसकी मेजबानी करी है आपको पता है, ये क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है। वर्ल्ड वाटर कांग्रेस और आपका उसका एग्जीबिशन कौन सी कंट्री ने होस्ट किया है? तो हंगरी ने किया है, डेनमार्क ने किया है, स्पेन ने किया है, जर्मनी ने किया है। तो कौन सी कंट्री ने होस्ट किया है आपका विश्व जल कांग्रेस और उसका जो एग्जीबिशन है जो 2022 में हुआ है, तो ये किसने किया है? जल्दी से आंसर देंगे। इसका आंसर देखो आपका ऑप्शन नंबर बी देखने को मिलेगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, Denmark will be the right answer, option number B will be the right answer. बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, that is question number eight. Question number eight में देखो आपसे क्या पूछा गया है कि which Indian has won the, ठीक है, या which film has won the best film in the critics award category at the sixty seventh Filmfare award 2022। तो बोला कि सिक्सटी सेवंथ फिल्म फेयर पुरस्कार 2022 में समीक्षक पुरस्कार श्रेणी में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है? तो इसका आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर एट का क्या हो जाएगा, Sardar Udham is the answer, Mimi 83 या फिर शेरशाह। तो किसको मिला है आपका जो बेस्ट क्रिटिक फिल्म का अवार्ड है, फिल्म फेयर अवार्ड जो 2022 में हुए हैं, तो इसका आंसर देना है। तो इसका आंसर क्या देखने को मिलेगा, देखो यहाँ पे ऑप्शन नंबर है सरदार उधम, ठीक है, जो उधम जी की कहानी है उनकी लाइफ के ऊपर ही बताया गया है किस तरह से उन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल में हेल्प करी है, तो ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, ये आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
ओके ओके सो जो हिंदी दिवस वाला क्वेश्चन था देखो उसमें थोड़ा सा करेक्शन है। जो आपका नेशनल मनाया जाता है वो आपका 14 सितंबर को मनाया जाता है, और जो वर्ल्ड हिंदी डे है वो आपका कब देखने को मिलता है, टेंथ जनवरी को देखने को मिलता है, ठीक है। तो उसमें करेक्शन कर लेना, वो नेशनल वाला था, ठीक है, जिन्होंने आंसर दिया था वो सही था, तो वो नेशनल वाला था, नेशनल वाला याद रखना है फोर्टीन सितंबर को, और जो वर्ल्ड है वो टेन जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, तो उसको करेक्ट कर लेना। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, that is question number nine, ठीक है, उस क्वेश्चन को सही कर लेना सारे। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लेते हैं। तो क्या बोला है कि engineers day in India is observe to celebrate the world anniversary of, ठीक है, तो बोला है कि किसकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए आपका जो इंजीनियर दिवस है मनाया जाता है। तो आपका सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की एनिवर्सरी को, सीवी रमन, यहाँ पे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी, या फिर एम विश्वेश्वरैया। तो यहाँ पे आंसर देना कि जो इंजीनियर दिवस है वो किसकी जयंती, ठीक है, के दिवस के उपलक्ष्य पे मनाया जाता है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, M Visvesvaraya will be the right answer, ठीक है। तो इनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए हर साल क्या मनाया जाता है, तो आपका इंजीनियर्स डे देखने को मिलता है, तो ये आपने ध्यान में रखना है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पे देखो क्या बोला है टेंथ क्वेश्चन में कि आपका जो तमीरा पानी रिवर है जो रिसेंटली न्यूज में देखी गई थी वो कौन सी स्टेट में है। तो आपका रिवर के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है और उससे पूछा गया कि कौन सी स्टेट में वो रिवर देखने को मिलती है। तो तमीराबाद नदी जो खबरों में थी वो कौन से राज्य में स्थित है, तमिलनाडु में, केरला में, आंध्र प्रदेश में या कर्नाटका में। तो देखो तमीरा पानी है तो टी टी से याद रख लेना, ये आपकी तमिलनाडु में देखने को मिलती है, ठीक है। तो आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, सभी का आंसर मैक्सिमम बच्चों को ऑप्शन नंबर ए देखने को मिल रहा है, बहुत बढ़िया। आंसर क्या आ जाएगा आपका, Tamil Nadu will be the right answer, that is Tamiraparani river मिलती है आपको तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन आपका कुछ एथलीट से संबंध रखता है। तो क्या बोला है कि आपका Devendra Jhajharia belong to which game, ठीक है, तो ये जो ये किस गेम से बिलोंग करते हैं, इनका आपको रिलेशन लगेगा पता कि जो हमारे देश में पहला एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल आया था, जो गोल्ड मेडल आए थे उसी फील्ड से ये समझ रखते हैं, बट ये जो मेडल लेके आए हैं ये पैरा ओलंपिक्स में लेके आए और इनको सिल्वर मेडल देखने को मिला है, ठीक है, मतलब इनको सिल्वर मेडल मिला है। तो कौन सी फील्ड मिला है, जेवलिन थ्रो में, शूटिंग में, एथलीट एथलीट में या बॉक्सिंग में। तो यहाँ पे इनको जो मेडल देखने को मिला है, ठीक है, वो कहाँ पे मिला है, सिल्वर मेडल मिला है, वो मिला है जेवलिन थ्रो में। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, option number A javelin throw will be right answer, क्योंकि ये पैरालंपिक्स में तो आपसे ये नाम पूछा जा सकता है, ठीक है, तो आपने ध्यान रखना है। आंसर क्या है इसका, option number A javelin throw, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि Supreme Court directed to stop the all commercial activities within how much area of the Taj Mahal. तो बोला है कि सुप्रीम कोर्ट ने ताजमहल के कितने क्षेत्र में सभी व्यावसायिक गतिविधियों को रोकने का निर्देश दिया है? 100 मीटर, 400 मीटर, 500 मीटर या 250 मीटर। तो कितने एरिया के अंदर आप जो व्हीकल्स है उनको नहीं लेके आ सकते, ठीक है, कोई भी अपनी कमर्शियल एक्टिविटीज नहीं कर सकते, ताकि जो ताजमहल उसकी सुंदरता को मेंटेन किया जा सके। तो अपने आंसर देना है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा इसका। तो यहाँ पे मैक्सिमम बच्चों का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो यहाँ पे 500 metre, that is option number C will be the right answer. देखो अगर सेशन पसंद आ रहा है तो आपने सेशन को शेयर भी करना है और लाइक भी करना है, ठीक है, ताकि देखो ये सेशन आपके जब पेपर्स आएंगे तो आपको ज्यादा हेल्पफुल लगेंगे। तो आपने एक बार इनको रिवाइज करना और बाद में इनको फिर से रिपीट करना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 के बारे में। तो 13 में आपसे क्या बोला हुआ है कि आपका, आपका Mikhail Gorbachev who passed away recently was a former president of which country. तो गोर्बाचोव के बारे में सुना होगा आपने, ठीक है। तो ये कौन सी कंट्री के क्या थे, फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, मतलब पहले ये प्रेसिडेंट रह चुके हैं जिनकी अभी हाल ही में मृत्यु हुई है। तो ये यूक्रेन के हैं, रशिया के थे, मतलब बेलारूस के थे या फिर बुल्गारिया के थे। तो कहां से बिलोंग करते थे आपके गोर्बाचोव। तो ये आपने आंसर देना है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, राइट आंसर क्या हो रहा है यहाँ पे, आंसर आ जाएगा आपका option number B, Russia will be the right answer, ठीक है। तो आपका मिशेल गोर्बाचोव रशिया के क्या थे, फॉर्मर प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which education sector institution launch the online grievance registration system named e Samadhan. तो बोला है कि किस शिक्षा क्षेत्र की संस्था ने ई समाधान नाम से ऑनलाइन शिकायत पंजीकरण प्रणाली शुरू करी है, ठीक है, ताकि आप ऑनलाइन अपनी कोई भी अगर आपको देखने को मिल रहा है कोई भी आपको एजुकेशन सेक्टर में, ठीक है, कोई भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस पोर्टल के थ्रू क्या कर सकते हैं, उसका सॉल्यूशन पा सकते हैं, मतलब यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम को नोट कर सकते हैं और वहां से आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, आई ए आई सी टी सी आ जाएगा, यूजीसी आ जाएगा, एनटीए आएगा या एनसीईआरटी आएगा। तो ये बोला कि किस क्षेत्र संस्था ने इस प्रणाली को शुरू किया है। तो देखो इसको शुरू किसने किया है, आपका ऑप्शन नंबर बी, आपका यूजीसी ने। देखो यूजीसी क्या होता है, आपका यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन होता है, ठीक है। तो इन्होंने ये शुरू किया है ई समाधान। तो आपको ये ध्यान रखना कि ई समाधान किससे रिलेट करता है और कौन सी संस्था ने इसको शुरू किया है, तो आपने याद रखना UGC will be the right answer, ठीक है। तो एनटीए आपका नेशनल टेस्टिंग एजेंसी होता है, ये आपने ध्यान रखना है। एनसीईआरटी आपको पता होगा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 के बारे में। 15 में क्या पूछा हुआ है कि which country is the host of multilateral command exercise Vostok 2022। तो बोला है कि बहुपक्षीय कमांड अभ्यास वोस्तोक 2022 का मेजबान कौन सा देश है। तो मेजबान पूछा हुआ आपसे यहाँ पे, तो चाइना है, रशिया है, यूएसए है या ऑस्ट्रेलिया है। तो कौन सा देश आपका जो वोस्तोक 2020 एक्सरसाइज है उसको जिसने कंडक्ट करवाया है या जिस, जो इसका होस्ट देखने को मिला है वोस्टोक एक्सरसाइज का, वो कौन सी कंट्री है? तो आपको यहाँ पे आंसर देना है। तो आपको यहाँ पे कंट्री का देखने को मिलेगी रशिया, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना, जो वोस्टोक एक्सरसाइज का होस्ट था वो कौन सी कंट्री थी, तो Russia is the right answer, ठीक है। बात करते हैं अगले question, that is question number 16। Question number 16 में देखिए आपसे पूछा गया है कि eye eyes on the solar system is a tool launched by which country, ठीक है। तो बोला eyes on the solar system किस देश द्वारा लॉन्च किया गया एक टूल है, ठीक है, जिसके थ्रू ये सोलर सिस्टम के ऊपर नजर रखेंगे, ठीक है। तो टूल क्या था वो, ठीक है, किसके थ्रू नजर रखेंगे, तो टेलीस्कोप, ठीक है। तो टेलीस्कोप आपको पता है कि मोस्ट पावरफुल कौन सा है, किस देश के पास है, तो वो किस देश के पास है, चाइना, यूएसए, ऑस्ट्रेलिया या इजराइल। तो यहाँ पे आंसर क्या देखने को मिलेगा, बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम बच्चों का आंसर क्या आ रहा है, option number B, USA will be the right answer. Answer क्या हो जाएगा आपका, option number B, USA will be the right answer. बहुत ही बढ़िया। बात करते हैं अगले question, that is question number 17 पे। तो 17 में देखो क्या बोला गया है कि हाल ही में, ठीक है, या शुरू की गई पीएम श्री योजना का संबंध किस क्षेत्र से है। देखो ऐसी योजनाएं आपको पता है कि कौन से सेक्टर भी पता होना चाहिए और कौन सी उनको जो अथॉरिटी है, कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर वो आते हैं, ये भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पे पूछा हुआ है जो पीएम श्री योजना है which was launched recently is associated with which field, तो ये कौन सी फील्ड से आपकी रिलेट करती है पीएम श्री। तो आपको बताना है इलेक्ट्रॉनिक्स, एक्सपोर्ट, एजुकेशन या फिर रिसर्च एंड डेवलपमेंट। तो आपको बताना है जो पीएम श्री योजना है ये कौन सी फील्ड से संबंध रखती है, तो कौन सी फील्ड है इसकी, बहुत ही बढ़िया आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, एजुकेशन, ठीक है, ये एजुकेशन की फील्ड से आपकी समझ रखती है पीएम श्री योजना। बहुत ही बढ़िया, सभी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही देखने को मिल रहा है, आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। तो यहाँ पे आपसे पूछा हुआ है कि the competition commission of India, CCI आपको पता होगा, approved the acquisition of payment gateway provided BillDesk by which company. तो बोला कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने किस कंपनी द्वारा भुगतान गेटवे प्रदाता बिलडेस्क के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है। तो किसको अधिग्रहण की मंजूरी दे दी है, रोजर पे को, पेयू को, भारत पे के या फिर फोन पे को। तो आपको दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो सकती है यहाँ पे, तो आपको आंसर पता होना चाहिए। यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी से आंसर देंगे इस क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर क्या आ रहा है, तो यहाँ पे option number A, B, C सारे आंसर दे दो। तो यहाँ पे देखो इसका जो आंसर देखने को मिलेगा वो देखिए ऑप्शन नंबर बी, तो पेयू का अधिग्रहण कर लिया है आपका कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो आंसर पता होना चाहिए आपको, ऑप्शन नंबर आ जाएगा आपको option number B, PayU will be the right answer, ठीक है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 के बारे में। तो यहाँ पे पूछा है spark is a studentship programme recently launched in which field. तो बोला है जो स्पार्क है ये क्या है, किस क्षेत्र में शुरू की गई छात्रवृत्ति कार्यक्रम है। तो आपको बताना है कि जो स्पार्क है कौन सी फील्ड में शुरू किया गया है। तो ये आपका आर्किटेक्ट की फील्ड में है, लिटरेचर की फील्ड में है, तो साहित्य की फील्ड में है, आयुर्वेदा की फील्ड में, या फिर आपका वायरोलॉजी, ठीक है, तो इसकी फील्ड में है। तो कौन सी फील्ड में स्पार्क को लॉन्च किया गया है, ये आपने आंसर देना है। देखो इसकी जो फील्ड है ये है आपका आयुर्वेदा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए स्पार्क है वो कौन सी फील्ड के लिए शुरू किया गया है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, सभी का आंसर बिल्कुल मेरे को ऑप्शन नंबर सी ही देखने को मिल रहा है। तो आंसर क्या आ जाएगा, Ayurveda will be the right answer. बहुत ही बढ़िया।
बात करते हैं next question, that is question number 20। Question number 20 में देखिए आपसे क्या पूछा गया है कि which state celebrates September 9 as the Himalaya Diwas. तो बोले कि कौन सा राज्य 9 सितंबर को हिमालय दिवस के रूप में मनाता है। तो आपने बताना है कि हाँ हिमालय दिवस को कौन मनाता है आपका 19 सितंबर को। तो बिहार मनाता है, असम मनाता है, उत्तराखंड मनाता है, सिक्किम मनाता है। तो आपको हिमालय के आसपास की कंट्रीज जो स्टेट जो देखने को मिलेगी वही मेनली आपकी हिमालय दिवस मनाएगी। तो कौन सी आपकी स्टेट देखने को मिल रही है? तो आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी उत्तराखंड। ठीक है, तो सभी ने उत्तराखंड को मार्क करना, याद रखना कि 9 सितंबर को क्या मनाते हैं, हिमालय दिवस मनाते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं स्टूडेंट्स। देखो थोड़ा सा अगर आपको बफरिंग देखने को मिल रही है तो कुछ बच्चों को देखने को मिल रही है, ज्यादा को नहीं मिल रही। ठीक है, तो थोड़ा सा अपना इंटरनेट कनेक्शन चेक कर लो। यहां पर पूछा हुआ है कि आपका Volker Turk who was appointed as the UN High Commission for the Human Rights is from which country? तो आपसे पूछा हुआ जो वोल्कर टर्क है, ठीक है, जिन्हें संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार उच्चायुक्त के रूप में नियुक्त किया गया था, वो किस देश से हैं? वो टर्की से हैं, ऑस्ट्रिया से हैं, यूएस से हैं, यूके से हैं? तो कौन से कंट्रीज देखने को मिलेंगे आपके वोल्कर टर्क, और इनको ये बताना आपने ये क्या है, यूएन हाई कमिश्नर है ये फॉर द ह्यूमन राइट्स। तो ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं? तो ऑस्ट्रिया से ये बिलोंग करते हैं। आपने क्वेश्चंस में भी ध्यान देना है, यहां से भी क्वेश्चन आपका उठा के पूछा जा सकता है, तो सभी ने ध्यान से सभी चीजों को पढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि which state launch its first cinematic tourism policy. ठीक है, तो किस कौन सी स्टेट ने अपनी पहली सिनेमैटिक पर्यटन नीति शुरू करी है? तो कौन सी स्टेट ने शुरू करी है? उत्तराखंड ने, गोवा ने, गुजरात ने या केरला ने? तो आंसर देना है कि सिनेमैटिक जो पॉलिसी है वो कौन सी स्टेट ने शुरू करी है, सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, बहुत ही बढ़िया, गुजरात यहाँ पे सही आंसर है कि गुजरात ने शुरू कर दी है आपकी सिनेमैटिक टूरिज्म पॉलिसी। बात करते हैं ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पे देखो पूछा गया कि which Asian country announced special work visa to attract more global talent. ठीक है, तो बोला है कि किस एशियाई देश ने अधिक वैश्विक प्रतिभाओं को आकर्षित करने के लिए विशेष कार्य वीजा की घोषणा करी है। ठीक है, स्पेशल वीजा प्रोवाइड किया जा रहा है और वो एशियन देश है, आपने ये भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पे श्रीलंका होगा, इंडिया होगा, सिंगापुर होगा या बांग्लादेश होगा। तो देखो श्रीलंका की हालत तो ऐसी है नहीं है, इंडिया तो बुला नहीं रहा है, तो ये दो ही है यहाँ पे। तो यहाँ पे आंसर क्या देखने को मिलेगा आपका? सिंगापुर, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे आंसर आ जाएगा, Singapore will be the right answer. ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो यहाँ पे ये ध्यान रखना, आंसर क्या आ जाएगा? Singapore is the right answer. बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, क्वेश्चन नंबर 24 बोला है कि which state increase the reservation in government jobs for the SC ST and those to others, ठीक है, अदर्स टू 77%। तो मतलब इन्होंने जो रिजर्वेशन है उसका जो आंकड़ा है वो 77% तक पहुंचा दिया है। ठीक है, जो मतलब 77% को रिजर्वेशन है, जो 23% है वो क्या है आपके अनरिजर्व देखने को मिलेंगे। तो ये कौन सी स्टेट है, आपने आंसर देना है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है या आंध्र प्रदेश है। तो कौन सी स्टेट देखने को मिलेगी जिन्होंने जो कोटा है रिजर्वेशन का वो पहुंचा के 77% कर दिया है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी देखने को मिल रहा है मैक्सिमम बच्चों का। तो answer will be the Jharkhand. तो झारखंड ने जो क्या कर दिया, रिजर्वेशन का कोटा 77 तक परसेंट तक पहुंचा दिया है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि प्रधानमंत्री आपका विद्या प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि परियोजना is associated with which union ministry. तो पूछा गया जो प्रधानमंत्री जन जन औषधि परियोजना है वो किस केंद्रीय मंत्रालय से संबंध रखती है? तो यहाँ पे पहला है ministry of health and family welfare, ministry of chemical and fertilizers, ministry of women and child development या ministry of law and justice. ठीक है, तो इसको थोड़ा सा मैक्सिमम बच्चे गलत करने वाले हैं क्योंकि इसकी मिनिस्ट्री जो आपको लग रही है वो होगी नहीं। ठीक है, देखो तभी मेरे को पता था मैक्सिमम बच्चे गलत करेंगे। जो प्रधानमंत्री आपकी यहाँ पे क्या है जन औषधि परियोजना है, ये आपकी कौन सी फील्ड से संबंध रखती है? तो यहाँ पे मैक्सिमम बच्चों का आंसर ए रहा रहा है, बट यहाँ पे आंसर बी है। ये है आपकी ministry of chemicals and fertilizers. ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है। जन औषधि जो आपकी परियोजना है वो उसका जो मंत्रालय है वो हेल्थ और फैमिली वेलफेयर नहीं है, ये आपका केमिकल्स और फर्टिलाइजर है। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका option number B will be the right answer. ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है इस क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि टाइफून आपका नामादोल, ठीक है, तो आपका नामाडोल टाइफून जो न्यूज में था made landfall in which country. तो बोला समाचारों में आया तूफान आपका नामाडोल किस देश में पहुंचा है? तो इंडोनेशिया में, जापान में, फिलीपींस में, श्रीलंका में। ठीक है, तो आपने इस टाइफून का नाम बताना है कि ये कहां पे पहुंचा है, तो ये कौन सी पहले कंट्री में पहुंच गया, तो ये आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर जापान। ठीक है, तो option number B Japan will be the right answer है। ठीक है, तो आंसर क्या आ जाएगा option number B will be the right answer, Japan में ये देखने को मिला है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बात करते हैं 27 क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पे पूछा हुआ है कि who is the first Indian to win four medals at world wrestling championship. तो बोला कि विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो वो क्या है, विनेश फोगाट है, बजरंग पूनिया है, बबीता कुमारी है या गीता फोगाट है। तो कौन सी ऐसे आ, हमारे रेसलर हैं जो चार पदक जीत के आए हैं, कहां पे आपकी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में? तो इसका आंसर देना सभी ने। तो यहाँ पे देखो आंसर क्या देखने को मिलेगा, option number B Bajrang Punia will be the right answer. Answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, और मैक्सिमम बच्चों का आंसर ऑप्शन नंबर बी ही देखने को मिला है। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which country has opened a new canal for ships to sail from Baltic Sea to the Vistula lagoon port. ठीक है, तो बोला है कि किस देश ने बाल्टिक सी से, बाल्टिक सागर से विस्तुला लगून बंदरगाह तक जहाजों के आवागमन के लिए नई नहर खोली है? तो किस देश ने खोली है? रशिया ने, पोलैंड ने, बेलारूस ने, कजाकिस्तान ने। ठीक है, तो आपने आंसर देना है बाल्टिक सी से अगर आपको जाना है कहां पे, लगून बंदरगाह में जाना है, तो इसके आवागमन के लिए किसने नया रूट खोल दिया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Poland will be right answer. तो अगर आपको ज्योग्राफी अच्छी है तो आप इसका आंसर बिल्कुल इजीली दे पाओगे, क्योंकि आपके दिमाग में बाल्टिक सी का मैप बना होगा। तो आंसर आ जाएगा option number B Poland will be the right answer. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि after signing of the Bru agreement over 3000 Bru families have Resettled in which state. तो बोला कि जो ब्रू समझौते के हस्ताक्षर के बाद 3000 से अधिक जो ब्रू परिवारों को किस राज्य में पुनर्स्थापित किया गया है? तो कहां पे किया गया है? असम में, त्रिपुरा में, सिक्किम में या अरुणाचल प्रदेश में? तो इसका आंसर देंगे सारे स्टूडेंट्स की कहां पे स्थापित किया गया है। जो आपके 3000 क्या है आपकी ब्रू फैमिलीज हैं, ठीक है, ये आपकी क्या है, ये जो बर्ड की फैमिली है उससे संबंध रखता है, ठीक है। तो आपने आंसर देना, यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ पे देखो आंसर क्या देखने को मिलेगा, option number B Tripura will be the right answer. तो त्रिपुरा में इसको रिसेटल कर दिया गया है जो 3000 आपके ब्रू परिवार हैं, ठीक है। तो ये आपने ध्यान देना है आंसर, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, Tripura will be the right answer. आगे बोला गया है कि typhoon Noru which was seen in the news has made landfall in which country. तो यहाँ पर तूफान काफी देखने को मिले थे आपके जब ये करंट अफेयर चल रहे थे, मतलब इस साल इस महीने में। तो यहाँ पे पूछा गया खबरों में देखा गया तूफान नोरू किस देश में पहुंचा है, तो फिलीपींस में, थाईलैंड में, इंडोनेशिया में, कनाडा में। तो कहां पे पहुंचा है तूफान नोरू? तो नोरू का आपने ध्यान रखना है कि कहां से ओरिजिनेट हुआ है। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर ए देखने को मिल रहा है, बहुत ही बढ़िया, फिलीपींस इसका सही आंसर हो जाएगा। नोरू तूफान कहां पे देखने को मिला, मतलब कहां पे पहुंच चुका है, तो ये पहुंचा था आपका फिलीपींस में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि which state has has been awarded Ayushman Utkrisht award 2022, ठीक है। तो मतलब किस राज्य को जो आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार है 2022 से सम्मानित किया गया है, तो किसको किया गया है, आंध्र प्रदेश को, उत्तर प्रदेश को, कर्नाटका को या फिर हिमाचल प्रदेश को। तो आपको याद रखना है कि किसको दिया गया है आयुष्मान उत्कृष्ट अवार्ड 2022, तो किस स्टेट को दिया गया है, तो ये दिया गया है उत्तर प्रदेश को, बिल्कुल सही है। आंसर क्या आ जाएगा आपका, option number B will be the right answer, Uttar Pradesh will be the right answer. Next question की तरफ मूव करते हैं, तो यहाँ पे पूछा हुआ है कि in September 2022 where did the president Shrimati Draupadi Murmu inaugurate the integrated cryogenic engine manufacturing facility of Hindustan Aeronautics Limited. तो यहाँ पे मेन का टर्म क्या है आपका, जो आपका क्रायोजेनिक इंजन की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है ये कहां पे शुरू करी गई है 2022 सितंबर में। तो ये कहां पर करी गई है, तिरुवनंतपुरम में, महेंद्रगिरी में, अहमदाबाद में या फिर बेंगलुरु में। तो आपको बताना है कि जो क्रायोजेनिक इंजन की टेक्नोलॉजी है ये कहां पे शुरू की गई है, ठीक है। तो ये कहां पे देखने को मिली है, तो इसका सारे आंसर देंगे। तो देखो ये मेनली आपकी बेंगलुरु में देखने को मिली है क्रायोजेनिक, ठीक है, जो बहुत कम टेम्परेचर के ऊपर, ठीक है, टेक्नोलॉजी काम करती है, वो होती है आपकी क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना, आंसर क्या आ जाएगा इसका, Bengaluru will be the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन अब आपका थोड़ा सा स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, सभी स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ना है और फिर उनका आंसर देना है, ठीक है। काफी इजी है पर ध्यान से पढ़ना है। क्या बोला हुआ है, with reference to the NavIC. तो पहले नाविक की फुल फॉर्म याद रखनी है, क्या है, नेविगेशन विद इंडियन कॉन्स्टिलेशन, ठीक है। बोला कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो पहले क्या बोला है कि नाविक क्या है, ग्लोबल और इंडिजीनियस नेविगेशन सिस्टम है जो डेवलप किया है इसरो ने। आगे बोला होगा जिसने NavIC consist of the 8 satellites, इसमें 8 सैटेलाइट देखने को मिलती है। आगे बोला हुआ है कि covers the whole of India land mass and up to 1500 kilometre from its boundary.
तो बोलते हैं ये तो इंडिया का पहले पूरा जो भूभाग है उसको कवर कर, कवर करता है, और अगर बात की जाए इसकी सीमाओं से 1500 किलोमीटर तक की जो एरिया है उसको कवर कर लेता है। तो आपने आंसर देना है कि यहाँ पे कौन सा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, मतलब यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही देखने को मिलेगी, ठीक है। One and two only, one and three, two and three की तीनों ही वन टू थ्री तीनों ही सही है। तो इसका आंसर देना है। देखो इजीली अगर आप इसको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ोगे सभी का आंसर सही होने वाला है, ठीक है। बट यहाँ पे आंसर मेरे को थोड़े से बड़ी फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है, A D B D B D, ठीक है, मतलब डी काफी ज्यादा है, ठीक है, बी भी काफी ज्यादा है। देखो अगर बात कीजिए पहली स्टेटमेंट के बारे में, पहले स्टेटमेंट में सबसे ज्यादा गलती कहां पे हुई है, गलत है पहली स्टेटमेंट। बोला है इट इज ए ग्लोबल और इंडिजीनियस। देखो ये इंडिजीनियस है, ग्लोबल तो है ही नहीं है, जीपीएस थोड़ी है ये। पहली स्टेटमेंट तो यहाँ पे गलत होगी, अगली स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, थर्ड स्टेटमेंट सही है। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, सेकंड और थर्ड सही है। पहले में बोला है इंडिजीनियस भी है, ग्लोबल भी है, तो इसलिए आपकी पहली स्टेटमेंट गलत है। उसके बाद आपका आंसर क्या देखने को मिलेगा, option number C will be the right answer. तो होप सो सभी को समझ आ गया होगा नाविक के बारे में, ठीक है। हाँ I R N S S, हाँ बिल्कुल सही है। बात करते हैं 34 के बारे में, तो बोला है कि what is the objective of the recently launched Jaldoot app, ठीक है। तो बोला है कि हाल ही में लॉन्च किए गए जलदूत ऐप का उद्देश्य क्या है। पहला है गांवों गांव में पानी का संरक्षण करना, आगे है कि गांव की नदी को पानी के, गांव की नदी के पानी को साफ करना, आगे बोला है कि हर जल घर योजना के तहत जल आपूर्ति की निगरानी करना, या फिर गांव के कुओं के जल स्तर को, ठीक है, क्या बोला है, वाटर लेवल को क्या करना, कैप्चर करना, ठीक है। वहां पे जो विलेज में कुओं का जल स्तर है उसको कैप्चर करने के लिए जलदूत योजना शुरू करी गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी है कि capture the water level of village wells, ठीक है। तो ये जलदूत ऐप यूज करेगा इस काम के लिए, ठीक है। तो ये आपने ध्यान देना, आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो ये सभी ने ध्यान देना है। अगला बात करते हैं, तो वहां पर बोला है कि Indian scientist have completed the genome sequencing of which fruits indigenous variety, इसका नाम है आपका भगवान, ठीक है। तो यह भगवा, तो यहां पर बोला कि भारतीय वैज्ञानिकों ने किस फल की स्वदेशी किस्म भगवा का जीनोम अनुक्रमण पूरा कर लिया है, ठीक है। मतलब वहां पर जीनोम एडिटिंग करी हुई है, मतलब वहां पे कुछ उसके जीन्स में मॉडिफिकेशन करी गई है, ठीक है। तो यहाँ पे किसको किया गया है, एवोकाडो को, ऑरेंज को, आपका मतलब अनार को, या फिर ड्रैगन फ्रूट को। तो किसकी की गई है आपकी जीनोम एडिटिंग, तो आपने ये आंसर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा 35 का, जल्दी से आंसर देंगे इस क्वेश्चन का, 35 का आंसर देंगे, अभी आंसर नहीं आया है। देखो तो ये आपकी अनार के देखने को मिली, आंसर क्या आ जाएगा, option number C is the right answer, अनार इज द राइट आंसर. अगला क्वेश्चन आपका संबंध करता है विद रेफरेंस टू द स्वच्छ वायु सर्वेक्षण, ठीक है। तो यहाँ पे स्वच्छ वायु सर्वेक्षण के बारे में पूछा हुआ आपसे कि वायु कितनी आपकी साफ है। तो ranking of cities consider the following statement, तो आपको यहाँ पे स्टेटमेंट दी हुई है, आपने इसका आंसर देना है। तो पहले में क्या बोला है, the ranking of the cities have been launched by the ministry of housing और अर्बन अफेयर्स की, मतलब ये इसकी जो रैंकिंग उसको जारी करता है कौन है, ministry of housing urban affair. आगे बोला हुआ कि it aims to promote the ranking of 131 cities in the country for implementing city action plans, ठीक है। तो मतलब इसका लक्ष्य है कि शहरी कार्य योजना को लागू करने के लिए देश के एक सौ इकतीस शहरों की रैंकिंग को बढ़ावा देना है। और आगे बोला कि it aims to reduce the air pollution by up to 40% by 25-26। तो आपसे पूछा हुआ है कि जो स्वच्छ वायु सर्वेक्षण के केस में यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही देखने को मिलेगी, ठीक है। तो आपने इसका आंसर देना है। तो यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही देखने को मिलेगी, इसका जल्दी से आंसर देंगे और क्वेश्चन पढ़ेंगे। अरुणा रानी जी लास्ट क्वेश्चन क्या बोल रही हैं, देखो इसका आंसर क्या आ जाएगा, पहली स्टेटमेंट देखो बिल्कुल गलत है, ये आपका मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर के अंदर नहीं आता, ये मिनिस्ट्री ऑफ आपका एनवायरनमेंट फॉरेस्ट और क्लाइमेट चेंज के अंदर आता है। कौन सी मिनिस्ट्री है, ministry of environment forest and climate change, तो पहली गलत हो जाएगी। अगली बिल्कुल सही है और यहाँ पे थर्ड भी बिल्कुल सही है। और थर्ड वाला आंकड़ा याद रखना कि हम कितना एयर पोल्यूशन को कम कर सकते हैं, तो बोला है चालीस परसेंट तक कम कर सकते हैं, कब, 2025-26 तक, तो ये लक्ष्य है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा आपका सेकंड थर्ड। तो सेकंड थर्ड कहां पे देखने को मिलेगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number C will be the right answer, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट के अंदर देखने को मिलता है, बहुत ही बढ़िया। 37 के बारे में बात करते हैं तो आपने यहाँ पे ये टर्म सुनी होगी, द टर्म आपका मैन केडिंग, ठीक है, या मैन केडिंग, मैन केडिंग जो टर्म है ये यूज की जाती है, अभी कभी काफी न्यूज में चली हुई है, ठीक है, ये मैन केडिंग है। तो इसका संबंध क्यों कौन से खेल से है, फुटबॉल से, बॉक्सिंग से, क्रिकेट से या फिर हॉकी से? तो जो जो दीवाने हैं स्पोर्ट के उसको तो पता होगा, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर सी क्रिकेट। तो मैन किडिंग में क्या होता है, जो बॉलिंग कर रहा हो, ठीक है, एक बॉलर होता है जो बॉल करने जाता है तो बॉल नहीं करता, बॉल करने से पहले ही जो आपका नॉन स्ट्राइकर बंदा खड़ा होता है उसकी उसको रन आउट कर देता है, तो उसको बॉल मैन किडिंग बोला जाता है। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका option number C cricket will be the right answer, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, तो यहाँ पर बोला कि with reference to the DART mission, ठीक है। तो वहां पर डार्ट से क्वेश्चन पूछा गया आपसे, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो डार्ट मिशन में क्या बोला हुआ है कि it was the world's first planetary defence tested by the NASA on September 26, 2022। तो मतलब ये पहला नासा के द्वारा परीक्षण किया गया पहला ग्रह रक्षा परीक्षण था। आगे बोला हुआ है कि the target of the DART mission was asteroid आपका एपोफिस। तो बोला कि जो डार्ट मिशन का लक्ष्य क्षुद्र ग्रह था वो कौन सा था, एपोफिस था। तो यहाँ पे पूछा हुआ है यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही देखने को मिलेगी, तो ये आपने ध्यान देना है कि यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही देखने को मिलेगी। देखो यहाँ पे जो पहली स्टेटमेंट है वो बिल्कुल सही है, और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे गलत देखने को मिलेगी। देखिए जो पहला क्षुद्र ग्रह था वो एपोफिस नहीं था, वो आपने याद रखना है वो था आपका डिडिमोस, ठीक है। तो आपने याद रखना है D I D Y M O S.
तो डीडीमोस इसका पहला क्षुद्र ग्रह था जहां पे ये मतलब जिसको इसने टच करना था या इसकी डायरेक्शन को चेंज करना था। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका option number one only. Second statement आपकी यहाँ पे गलत देखने को मिलेगी। आंसर क्या आ जाएगा option number A is the right answer, C नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका जी फोर से संबंध रखता है और आपको ये मैंने कल के करंट अफेयर में करवाया है, ठीक है, ये परसों करंट अफेयर में इसको करवाया है। अब देखते हैं किस किस को परसों परसों करंट अफेयर याद है। देखो ये तो महीनों के है, परसों के ही देख लेते हैं किसको याद है। तो यहाँ पे देखो क्या बोला हुआ है, with reference to the group of four, G four के बारे में पूछा हुआ है, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो पहले बोला हुआ है कि the group is primarily focused on UN Security Council reform, ठीक है, मतलब पहला ये जो ग्रुप है, ये जो समूह है, ये मुख्य रूप से आपका राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद सुधार पर केंद्रित है। पहला तो ये बोला हुआ है। आगे बोला हुआ है कि द जी फोर के सदस्य कौन सा है, भारत, जर्मनी, ब्राजील और साउथ अफ्रीका। तो ये चार सदस्य आपके जी फोर के देखने को मिलते हैं। तो आपसे पूछा हुआ है यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट सही देखने को मिलेगी, तो कौन सी सही है, केवल वन, केवल टू, दोनों सही है या दोनों ही गलत है। अब इसका आंसर देना सभी ने और सही आंसर होना चाहिए सभी का। बहुत ही बढ़िया यार, अच्छा लग रहा है कि मैक्सिमम बच्चों ने सही आंसर दिया है, बहुत ही बढ़िया, सभी का सही है, एक दो को छोड़ के सभी का सही है। देखो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ओनली। पहला तो बिल्कुल सही है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में परमानेंट वो सीट चाहते हैं, बट यहाँ पे भारत तो है, जर्मनी भी है, ब्राजील भी है, बट यहाँ पे दक्षिण अफ्रीका ना होके यहाँ पे कौन देखने को मिलेगा, तो हाँ यहाँ पे आपका जापान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसलिए सेकंड स्टेटमेंट आपकी गलत थी। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, only one will be the right answer, ठीक है, मतलब एक ही स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे सही देखने को मिलेगी, ठीक है। होप सो सभी को समझ आ गया होगा। बात करते हैं फोर्टी क्वेश्चन के बारे में। तो बोला है कि which has become the twelfth company to attain the Maharatna status, ठीक है। तो बोला है कि महारत्ना का दर्जा प्राप्त करने वाली बारहवीं कंपनी कौन सी है, तो यहाँ पे एनएमडीसी लिमिटेड है, नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी लिमिटेड है, आरईसी लिमिटेड है या इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने आपसे पूछा होगा कि यहाँ पे कौन सी ऐसी कंपनी है, तो इसका आपने आंसर देना है कि ऐसी कौन सी कंपनी है जो आपकी बन चुकी है ट्वेल्थ महारत्ना, ठीक है, कौन सी कंपनी है वो आपने याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, इसका सारे आंसर देंगे। तो यहाँ पे आंसर आ रहा है बहुत ही बढ़िया ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। यहाँ पे इसका मतलब इसकी फुल फॉर्म क्या है, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन, ठीक है। तो यहाँ पे रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन जो आपकी लिमिटेड है ये आपकी बन चुकी है ट्वेल्व महारत्ना, तो ये आपने ध्यान रखना है। फोर्टी का आंसर क्या हो जाएगा, option number C will be the right answer. अगले बात करते हैं कि जो ऑपरेशन ऑक्टोपस है या ऑपरेशन डबल बुल है या ऑपरेशन आपका चक्रबंध है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना याद बताना है कि किससे रिलेट करते हैं। तो देखो तीन ऑपरेशन है आपके, कौन सा है, ऑपरेशन ऑक्टोपस, ऑपरेशन डबल और ऑपरेशन आपका चक्रबंध। ये किससे संबंध रखते हैं, तो पहले बोला है कि जो वन्य जीव की तस्करी से संबंधित कार्रवाई करने के लिए, आगे बोला कि अवैध नशीली दवाओं की तस्करी के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए। आगे बोला हुआ है कि आपका वामपंथी उग्रवाद के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए, मतलब कि आपका जो action against the left wing extremism है, या आगे भारत की पश्चिमी सीमा पर आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए। तो ये जैसे जो ऑपरेशन होते हैं ना, डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, तो याद रखना ऑपरेशन ऑक्टोपस, ऑपरेशन डबल या ऑपरेशन चक्रबंध किससे संबंध रखता है आपका? तो ये आपका संबंध किससे रखता है, जल्दी से आंसर देंगे इसका। तो यहाँ पे कुछ बच्चों का सही है, कुछ का गलत है, तो कोई नहीं, सही कर लेना इसको। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी से, जो आपका लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है उसको रोकने के लिए, जो आपका वामपंथी है, ठीक है, जो उग्रवादी है, उनको रोकने के लिए ये आपका ऑपरेशन चलाया गया। तो अपने ध्यान रखना ऑपरेशन ऑक्टोपस, ऑपरेशन डबल या फिर ऑपरेशन चक्रबंध, ठीक है। तो इसका क्या है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, ठीक है, ये ध्यान रखना आपने। अगला क्वेश्चन बात करता है कि which of the following countries not a member of the recently formed Asia palm oil alliance, ठीक है। तो अभी अभी एशिया पाम ऑयल का अलायंस हुआ है, ठीक है। आपको पता है जो इंडिया वो पाम ऑयल को क्या करता है, इंपोर्ट करता है, ठीक है, मतलब मंगवाता है बाहर से। तो यहाँ पे बोला हुआ कि निम्नलिखित में कौन सा देश हाल ही में गठित एशियन पाम ऑयल अलायंस का सदस्य नहीं है, नहीं पूछा हुआ यहाँ पे, तो कौन सा नहीं है, भारत नहीं है, श्रीलंका नहीं है, भूटान नहीं है, पाकिस्तान नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम को लगेगा कि एक कंट्री नहीं हो सकती, तो वो कौन सी कंट्री है? तो यहाँ पे आंसर तो यहाँ पे बहुत ही बढ़िया यार, मैक्सिमम बच्चों के आंसर बिल्कुल सही देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, कुछ के गलत है। देखो यहाँ पे भूटान इसका पार्ट नहीं है, जबकि यहाँ पे पाकिस्तान हो गया, श्रीलंका हो गया, इंडिया हो गया, ये तीनों ही क्या है, इसका पार्ट है, बट यहाँ पे भूटान इसका पार्ट नहीं है, पाकिस्तान भी पार्ट है, तो ये भी ध्यान रखना आपने, जो क्या है आपका एशिया पाम ऑयल अलायंस है, ठीक है, तो ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि the government of India recently launch the scale app, ठीक है, तो स्केल ऐप को लॉन्च किया गया है, वो किसके लिए लॉन्च किया गया है, कौन से क्षेत्र के लिए लॉन्च किया गया है, क्या वो लेदर के लिए सेक्टर के लिए किया गया है, लॉजिस्टिक सेक्टर के लिए किया गया है, केमिकल सेक्टर के लिए किया गया है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर के लिए किया गया है। तो ये जो स्केल, ठीक है, आपका ऐप है, इसको लॉन्च किया गया है किस चीज के लिए, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। देखो अगर स्केल की बात की जाए तो स्केल की फुल फॉर्म क्या होती है आपकी, तो यहाँ पे देखने को मिलता है स्किल सर्टिफिकेशन, ठीक है, skill certification for leather employment, ठीक है। तो यहाँ पे लेदर की मतलब फील्ड में, चमड़ा क्षेत्र में, ठीक है, लोगों को स्किल प्रोवाइड करने के लिए, सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करने के लिए, तो ये स्किल स्कीम आपकी लॉन्च करती है। तो यहाँ पे option number A leather sector will be the right answer, ठीक है। तो ये आपने फुल फॉर्म भी याद रखनी है, तो फुल फॉर्म क्या हो जाएगी, लेदर सर्टिफिकेशन असेसमेंट फॉर, ठीक है, मतलब skill certification assessment for leather employment, तो ये आपने ध्यान रखना है, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। बात करते हैं 44 क्वेश्चन के बारे में, तो यहाँ पूछा होगा कि what is the name of the world's first wild Arctic wolf clone, ठीक है, तो बोला है कि विश्व के पहले जंगली आर्कटिक भेड़िया क्लोन का नाम क्या है, ठीक है, भेड़िए का भी क्लोन बना दिया है, इस क्लोन का आपसे नाम पूछा गया है, क्या है, हुआन है, बाओ है, माया है या कुआई है, ठीक है, तो मतलब हुआन है, बायो, माया, कुआई, क्या नाम है इस क्लोन का, तो इसका क्लोन का नाम क्या देखने को मिलेगा? Option number C Maya will be the right answer. Answer क्या हो जाएगा? माया क्लोन का नाम है, ये आपने ध्यान रखना है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C Maya will be the right answer. ठीक है, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो बोला है कि which organisation has published the state of the education report for India 2022 artificial intelligence in education report. तो बोला है कि किस संगठन ने भारत के लिए शिक्षा की स्थिति रिपोर्ट 2022 शिक्षा में कृत्रिम बुद्धिमत्ता रिपोर्ट प्रकाशित करी है? तो किसने प्रकाशित करी है रिपोर्ट? यूनेस्को ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, वर्ल्ड बैंक ने या नीति आयोग ने? तो किसने करी है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, एजुकेशन के बारे में रिपोर्ट है, तो ये आपका एजुकेशन एंड साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन है, वो कौन सा? यूनेस्को है। आंसर आ जाएगा आपका option number A will be the right answer. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे ए बी कटोच, अरुणा ईरानी, निशु भारद्वाज बिल्कुल सही आंसर आपका। बात करते हैं 46 के बारे में, तो बोला है कि which of the following has been declared as India first आपका स्वच्छ सुजल प्रदेश। तो बोला कि निम्नलिखित में से किसे भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है? तो किसको घोषित किया गया है? हिमाचल प्रदेश को, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को, सिक्किम को या गोवा को? तो किसको घोषित किया गया है? पहला भारत का स्वच्छ सुजल प्रदेश किसको घोषित किया गया? इसका आंसर क्या आ जाएगा? देखो इसका आंसर देखने को मिलेगा आपका ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो यहाँ पे प्रदेश की वजह से हिमाचल प्रदेश आंसर नहीं हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा option number B, Andaman and Nicobar islands को घोषित किया गया है स्वच्छ सुजल प्रदेश। तो आंसर आ जाएगा आपका option number B will be the right answer. ठीक है, तो ये आपने ध्यान देना है, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, तो बोला है कि what was the theme of the international day for the preservation of ozone layer 2022। तो आपको थीम्स आपको पता है, क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, तो थीम आपको दोनों सालों की याद रखनी है, पिछले साल की और इस साल की भी। तो यहाँ पर यही पूछा हुआ कि जो अंतरराष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस है 2022 का विषय क्या था? तो क्या विषय था? पहला बोला कि Montreal protocol 35 global cooperation protecting life on earth. ठीक है, तो उसी तरह से अगले दिए हुए हैं Montreal protocol 35 human can change the nature, human can recover the nature. तो आपने यहाँ पे चारों स्टेटमेंट पढ़ के आंसर देना है कि जो विश्व ओजोन यहाँ पे दिवस था प्रिजर्वेशन का, तो उसकी जो थीम थी वो क्या थी? तो यहाँ पे जो थीम थी वो ऑप्शन नंबर यहाँ ए ही सही था बिल्कुल यहाँ पे कि Montreal protocol 35 global cooperation protecting life on the earth. ठीक है, इसका मतलब पृथ्वी पर जीवन रक्षा के लिए वैश्विक सहयोग, तो ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन बात करता है कि which state has launch the chief minister breakfast scheme. ठीक है, मतलब अब देखो बच्चों के लिए इतना काम किया जा रहा है कि उनको ब्रेकफास्ट भी प्रोवाइड किया जा रहा है। अब देखो आपको पढ़ने का काम ही करना, मतलब इस स्टेट के बच्चों के लिए। तो बोला है कि किस राज्य ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू कर दी है? कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु या आंध्र प्रदेश? तो किस राज्य ने शुरू कर दी है ये योजना? ये आपने आंसर देना है कि ये योजना कौन से राज्य में शुरू हो गई है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा?
यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर 48 का आंसर देंगे सी, ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पे option number A B C, यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा? ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे तमिलनाडु ने शुरू करी है मुख्यमंत्री नाश्ता योजना, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number C will be the right answer. अगला क्वेश्चन फिर से आपका रिलेट करता है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन से। तो पूछा कहाँ कहाँ पे गया है कि with reference to the Shanghai Cooperation Organisation, SCO के बारे में पूछा हुआ है। 2022 कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो जो 2020 में और यहाँ पे जो एससीओ हुआ था उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो यहाँ पर क्या है, the summit was launched as a Samarkand in Uzbekistan, ठीक है, मतलब ये उज्बेकिस्तान के समरकंद में किया गया था आयोजित। आगे बोला हुआ है कि it was the twentieth SCO summit, बीसवां एससीओ का आयोजन था ये। आगे बोला हुआ है कि India was represented by the prime minister Narendra Modi, ठीक है, इंडिया की तरफ से जो हमारे के देश के प्रधानमंत्री है उन्होंने एससीओ को अटेंड किया था। तो आपसे पूछा हुआ है कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही देखने को मिलेगी, तो आपकी two only, one and three only, two and three only या one two and three only. तो सही बतानी है आपने कि कौन सी सही देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे डी ऑप्शन भी आ रहा है, बी ऑप्शन भी आ रहा है, सी भी आ रहा है, ठीक है, सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। चलो एक बार डिस्कस कर लेते हैं। पहला बिल्कुल सही है आपका जो एससीओ है 2022 का वो समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ था। आगे बोला हुआ ये ट्वेंटी था, देखो ट्वेंटी नहीं था, ये ट्वेंटी फर्स्ट था, तो ये आपने ध्यान रखना है। उसके बाद बोला हुआ है कि यहाँ पे हमारे मोदी जी गए थे, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट और थर्ड आंसर हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका, option number B will be the right answer here, ठीक है, ऑल नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा आपका। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि what is the objective of the recently launched green fin hub initiative, ठीक है। तो आपसे एक इनिशिएटिव बारे में पूछा हुआ है, इसका नाम क्या है, हाल ही में शुरू किया गया ग्रीन फिन्स हब जो पहल की उद्देश्य क्या है। पहला है कि promote the sustainable marine tourism, marine tourism को प्रमोट करना। आगे बोला promote the sustainable use of the marine food products. आगे बोला है तो promote the consumption of the vegetarian food, to promote the urban forestry. तो जल्दी से आंसर देंगे कि जो आपका ग्रीन फिन हब इनिशिएटिव है इसका उद्देश्य क्या है, किस चीज के लिए शुरू किया गया है। देखो जो इसका उद्देश्य है ये है आपका प्रमोट करना किसको, जो आपका मरीन टूरिज्म है उसको सस्टेन करके रखना, ठीक है, मरीन टूरिज्म को सस्टेन करो, उसको प्रमोट करो, तो ये इसका इनिशिएटिव है किसका, ग्रीन फिन हब का। आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आंसर हो जाएगा आपका option number A will be the right answer, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका काफी इजी, सभी को पता होना चाहिए, which city has been named as the first in the Swachh Survekshan award 2022। तो बोला है कि जो स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में किस देश, किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है, तो मैसूर को, इंदौर को, चेन्नई को या बेंगलुरु को। तो किसको मिला प्रथम स्थान, आपने आंसर देना है। तो यह बहुत इजी है, यहाँ पे इंदौर सही आंसर आ जाएगा, option number B will be the right answer. अगला क्वेश्चन पे देखते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है कि which country is the leading exporter of basmati rice to the global market as of 21-22, ठीक है। तो आपसे पूछा हुआ है कि 2021-22 तक कौन सा देश वैश्विक बाजार में बासमती चावल का प्रमुख प्रमुख निर्यातक है। तो यहाँ पे कौन सा निर्यातक देखने को मिला, 2021-22 की बात हो रही है यहाँ पे, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, क्वेश्चन आपके हंड्रेड क्वेश्चन है, तो आपने आराम से बैठना है, ठीक है, पूरे चिल माहौल माहौल से आंसर देने हैं आपने, ठीक है। तो यहाँ पे चाइना, इंडिया, ईरान और इसराइल, तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी इंडिया आपका पहले नंबर पे देखने को मिला है, तो आंसर आ जाएगा option number B India will be the right answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पे बोला हुआ है कि what is the name of the first indigenously developed light combat helicopter, ठीक है, मतलब भारत ने जो स्वदेशी रूप से बनाए गए हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर, ठीक है, का नाम क्या है, ठीक है। तो आपको नाम पता होना चाहिए आपका, क्योंकि देश से खुद बनाया हुआ है, इंडिजिनियस डेवलप किया गया है, तो नाम क्या है? प्रताप है, प्रचंड है, प्रकाश है या विकास है? तो क्या नाम है इसका? तो बहुत ही बढ़िया, इसका नाम है option number B Prachand will be the right answer. नाम क्या है इसका? प्रचंड, याद रखना सभी ने, Prachand is the right answer. 54 की तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पे बोला हुआ है कि which state government introduce the Aasra pension scheme for the old people. तो किस राज्य सरकार ने वृद्ध लोगों के लिए आसरा पेंशन योजना शुरू करी है? केरला ने, तेलंगाना ने, उड़ीसा ने या वेस्ट बंगाल ने? तो बताना है कि आपने किस ने शुरू करी है आपकी आसरा योजना, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? आंसर क्या आ जाएगा? तो यहाँ पे 54 का बी आंसर देखने को मिल रहा है। देखो ऑप्शन नंबर बी तेलंगाना ने शुरू करी है आसरा योजना, ओल्ड पेंशन स्कीम, ठीक है। तो आसरा याद रखना आपने, ठीक है, ये नाम बड़े स्पेसिफिक होते हैं तो इनके नाम आपने याद रखने हैं। अगर नाम याद रख लोगे तो आपका एग्जाम में क्वेश्चन बिल्कुल इजीली क्लियर हो जाएगा। आसरा किसके किसने करी है? Telangana is the right answer, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो यहाँ पे बोला है कि which city is the host of Khadi fest 2022 exhibition. तो बोला कौन सा शहर खादी उत्सव 2022 प्रदर्शनी का मेजबान है? तो कौन है आपका? चेन्नई, वाराणसी, मुंबई या अहमदाबाद? तो आपने आंसर दिया है कि जो खादी उत्सव है 2022 की प्रदर्शनी का मेजबान कौन सा देश है, कौन सा शहर है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, कौन सा शहर देखने को मिलेगा? तो ये आपका देखने को मिला ऑप्शन नंबर सी मुंबई, ठीक है। तो Mumbai is the right answer. 55 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, वाराणसी नहीं है, आंसर आ जाएगा option number C Mumbai will be the right answer, ठीक है। कोई बात नहीं, सारे आंसर नहीं पता होते, जो नहीं पता है उनको लिख लेना है, याद कर लेना है, रिवाइज करना है, तभी आपकी ग्रोथ होगी। आगे बोला है आपका चोराबाई, ठीक है, चोराबाई ग्लेशियल लेक, ठीक है। तो ये आपने याद करना, इस लेक का नाम क्या है आपका? Chorabari glacial lake region which was seen in the news is located in which state. तो बोला जो चोराबारी, ठीक है, चोराबारी जो आपका हिमनद झील क्षेत्र जो समाचारों में देखा गया था वो किस राज्य में स्थित है, ठीक है। तो इसको पूछा हुआ कि आपका ये जो चोराबरी है, ये जो ग्लेशियल लेक रीजन है, ये कहां पे देखने को मिलता है? उत्तराखंड में, ठीक है, सिक्किम में, अरुणाचल प्रदेश में या फिर जम्मू एंड कश्मीर में। तो ये कहां पे देखने को मिलता है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे ये कहां पे देखने को मिलता है, इसका हो जाएगा answer option number A Uttarakhand will be the right answer. Answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तराखंड। जिनका सही है बिल्कुल बढ़िया, जिनका सही नहीं है इसका नाम याद कर लेना, पूछा जा सकता है आपसे ये। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे कि which institute release the poverty and share prosperity 2022 report. तो बोला कि किस संस्था ने आपका गरीबी और साझा समृद्धि 2022 रिपोर्ट जारी करी है? तो किसने जारी करी है? वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने या फिर यूनिसेफ ने?
तो किसने लॉन्च करी है आपकी गरीबी और साझा समृद्धि 2022 की रिपोर्ट? तो इस रिपोर्ट का नाम बताना किसने करी है। तो यहाँ पे आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए, विश्व बैंक मतलब वर्ल्ड बैंक ने इसको लॉन्च किया है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा option number A will be the right answer here. अगला क्वेश्चन बात करता है कि what is the theme of the world mental health day 2022। तो आपको पता है कि जो विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस है उसका विषय क्या था? मानसिक स्वास्थ्य की तरफ विश्व आपकी जो मेंटल हेल्थ है इसके ऊपर काफी ध्यान दिया जा रहा है। तो अलग अलग चीजों के थ्रू यहाँ पे जागरूकता फैलाई जा रही है। तो आपने आंसर देना है कि यहाँ पे बोला है कि मेंटल हेल्थ 2022 की थीम क्या है? Leaving none behind, making mental health for all a global priority, accessible mental health या फिर सस्टेनेबल मेंटल हेल्थ। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? आंसर बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? कहीं नहीं जाना किसी ने, सभी ने यहीं पर रहना है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा उसका? Option number B, make mental health for all the global priority, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा option number B will be the right answer. अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि India first sanctuary for the endangered, ठीक है, आपसे पूछा slender loris is set up in which state और यूटी। तो बोला कि लुप्त प्राय आपका स्लेंडर लोरिस के लिए भारत में पहला अभ्यारण्य किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया जा रहा है? असम में, तमिलनाडु में, गोवा में या कर्नाटका में? तो कहां पे स्थापित किया जा रहा है आपका देश का पहला, ठीक है, क्या है जो आपका स्लेंडर लोरिस के लिए क्या है पहली सेंचुरी है, ये कहां पे बनाई जा रही है? तो इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका? Option number B Tamil Nadu will be the right answer, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका option number B Tamil Nadu is the right answer here, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पे रैंकिंग्स वाला क्वेश्चन है, तो ये सभी ने ध्यान से देखना है। क्या बोला हुआ है कि what is the rank of India in the commitment to reducing the inequality index, ठीक है। तो देखो एक ये इंडेक्स भी होता है आपका commitment to reduce the inequality. तो बोला कि असमानता कम करने के लिए प्रतिबद्धता सूचकांक 2022 में भारत का कौन सा स्थान है? 113 है, 123 है, 134 है या फिर 145 है। तो क्या रैंक है इंडिया का? तो देखो यहाँ पे जो रैंक देखने को मिला है वो 123 रैंक में देखने को मिला है और ये आपने नोट कर लेना है। One of the most important question है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है कि इस असमानता कम करने के लिए सूचकांक है उसमें इंडिया का रैंक कितना है। तो 123 रैंक देखने को मिला है यहाँ पे, option number B will be the right answer here, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो बात कर रहा है कि which state top the logistic index in the leads. Leads क्या होता है? Logistic easy across different states, ठीक था, मतलब ईज अक्रॉस। तो बोला कि लीड विभिन्न राज्यों में लॉजिस्टिक्स ईज के जो 22 में जो लॉजिस्टिक इंडेक्स के रिपोर्ट में कौन सा जो राज्य है वो शीर्ष देखने को मिला है। तो यहाँ पे लॉजिस्टिक के बारे में आपने पूछा हुआ है, तो बोला कि कौन सा जो राज्य है वो पहले ही नंबर पे देखने को मिला है। तो पहले नंबर पे कौन सा देखने को मिला है? तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर महाराष्ट्र या गुजरात। तो कौन सा जो स्टेट है वो टॉप किया है जिसने लीड्स में, लीड्स भी आता है logistic ease across the different states. तो यहाँ पे कौन सा टॉप पे देखने को मिला है? आंसर क्या आ जाएगा इसका?
ऑप्शन नंबर क्या आएगा? 61 का आंसर देंगे सारे, 60 का आंसर भी दे रहे हैं कहीं, डी बोल रहे हैं। देखो यहाँ पे लॉजिस्टिक ईस्ट में आपका आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, आंध्र प्रदेश, ठीक है, Andhra Pradesh will be the right answer, option number B will be the right answer here, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? Option number B will be the right answer, ठीक है। अगला बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कि which country host the IBSMAR multinational maritime exercise in 2023। तो बोला है कि कौन सा देश 2022 में इप्समार बहुराष्ट्रीय समुद्री अभ्यास की मेजबानी करेगा या उसने कर ली है? इंडिया ने, साउथ अफ्रीका ने, ब्राजील ने या जापान ने? तो किस देश ने मेजबानी करी है, इसका आप आंसर देंगे। देखो एक्सरसाइज ऐसी होती है, आपने सुनी नहीं होगी, बट एक्सरसाइज होती है, बट आपने इनका नाम याद रखना है। तो इसका नाम क्या है? इप्समार एक्सरसाइज का नाम है। किसने इसको होस्ट किया है, ठीक है, तो इसका आपने आंसर देना है। तो ये जो होस्ट किया है वो किया है साउथ अफ्रीका ने। आंसर याद रख लेना, option number B South Africa will be right answer. Exercise का नाम क्या है? इस्मार, ठीक है, इप्समार एक्सरसाइज का नाम है, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पे पूछा हुआ है कि द टर्म आपका steadfast noon is related to which international organisation, ठीक है। तो बोला हुआ है कि द स्टीड फास्ट नून शब्द किस अंतरराष्ट्रीय संगठन से संबंध रखता है? तो यूनाइटेड नेशन से, नाटो से, एससीओ से या वर्ल्ड बैंक से, ठीक है। तो ये क्यों पूछा गया है? क्योंकि एक ऑर्गेनाइजेशन काफी न्यूज में बनी हुई थी, ठीक है, इसी की वजह से, इस ऑर्गेनाइजेशन की वजह से ही जो यूक्रेन और रशिया के बीच में लड़ाई देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, नाटो, ठीक है, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसके लिए जो टर्म यूज की जाती है वो कौन सी होती है? तो याद रखना आपने स्टीड फास्ट नून, ठीक है। तो ये टर्म यूज की जाती है आपकी नाटो के लिए। आंसर क्या आ जाएगा आपका? Option number B will be the right answer. तो शिल्पा जी क्या बोल रही हैं, जैसे कभी पढ़े ही नहीं ये सब। ये आपके जो करंट अफेयर है ये छह, छह सात महीने पुराने हैं, तो थोड़ा सा थोड़ा सा वो धूल जमकी होगी, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो एक दो बार पढ़ोगे तो याद आ जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। विच स्टेट और UT is the host of agri startup conference. तो बोला है कि कौन सा राज्य और केंद्र शासित प्रदेश कृषि स्टार्टअप सम्मेलन का मेजबान है? तो कर्नाटका है, न्यू दिल्ली है, आंध्र प्रदेश है या आपका उत्तर प्रदेश है। तो कौन सा मेजबान है आपका, किसका? एग्री स्टार्टअप कॉन्फ्रेंस का। तो यहाँ पे कौन सा मेजबान है? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका न्यू दिल्ली, ठीक है। तो न्यू दिल्ली मेजबानी कर रहा है किसका? जो आपका एग्री स्टार्टअप सम्मेलन है, ये आपने ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि the India largest compressed biogas, ठीक है, इसको बोलते हैं CBG plant has been recently inaugurated in which state और यूटी। तो कहां पे एशिया का सबसे बड़ा संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का हाल ही में उद्घाटन किया गया है? तो राजस्थान में, पंजाब में, बिहार में या छत्तीसगढ़ में? तो ये तो पता, ये तो शायद हमने पढ़ा भी है पहले, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा बहुत ही बढ़िया, option number B Punjab is the right answer. Punjab में इसका उद्घाटन किया गया है, जो एशिया का क्या है सबसे बड़ा आपका कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट है।
तो ये आपने ध्यान में रख लेना है। आगे बोला हुआ है कि which state has set up a committee for conservation of vultures, ठीक है। तो बोला है किस देश ने गिद्धों के संरक्षण के लिए, किस राज्य ने गिद्धों के संरक्षण के लिए एक समिति का गठन किया है, ठीक है। तो देखो आपको पता है कि ये हमारे इकोसिस्टम के लिए बहुत जरूरी है। तो ये वल्चर्स के लिए जो कमेटी बनाई है, इनके बचाने के लिए किसने बनाई है? मध्य प्रदेश ने, तमिलनाडु ने, कर्नाटका ने या बिहार ने, ठीक है। तो ये आपने बताना है कि कौन सी ऐसी स्टेट है जिसने क्या बनाई है, इनके लिए कमेटी बनाई है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर देखो ऑप्शन नंबर बी बहुत ही बढ़िया, option number B Tamil Nadu will be the right answer, ठीक है। गिद्धों के कंजर्वेशन के लिए एक कमेटी को बनाया गया है तमिलनाडु में। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो गरुड़ सेवन है is a bilateral exercise conducted by air force of India and which country. तो आपको गरुड़, आपको नाम से क्लियर होना चाहिए कि जो गरुड़ आपका सेवन है ये जो भारत और किस देश के बीच जो वायु सेना द्वारा आयोजित किए जाने वाला द्विपक्षीय अभ्यास है। तो श्रीलंका है, फ्रांस है, जापान है या ऑस्ट्रेलिया है। तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा? बहुत ही बढ़िया आंसर आपका फ्रांस देखने को मिलेगा। आंसर आ जाएगा आपका option number B will be the right answer, ठीक है। बात करते हैं सिक्सटी एट क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है कि which union ministry organises the Saras food festival, ठीक है। तो बोला है कि कौन सा केंद्रीय मंत्रालय आपका सरस फूड फेस्टिवल या सारस फूड फेस्टिवल का आयोजन करता है। तो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है, वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट है, कल्चर है या फिर होम अफेयर्स है। तो कौन सी मिनिस्ट्री है जिसने जो सारस है इसको आयोजित किया है? तो किसने किया होगा? तो ये देखो जो सारस है वो आपका मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है। तो आपने इसका आंसर याद रखना है, सारस किससे रिलेट करता है? जो आपका ग्रामीण विकास मंत्रालय है। आंसर क्या आ जाएगा आपका? Option number A will be the right answer. ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। तो बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। बोला है कि Sultan of Johor cup is associated with which sport. तो बोला कि जो सुल्तान ऑफ जोहर कप है किस खेल से संबंध रखता है ये? तो ये कहां से संबंध रखता है आपका? हॉकी से, क्रिकेट से, बैडमिंटन से या स्क्वैश से। तो ये जो सुल्तान ऑफ जोहर है ये कहां कौन से खेल से संबंध रखता है? तो ये बहुत ही बढ़िया, हॉकी का सिंबल भी बना दिया, बहुत ही बढ़िया। तो ये हॉकी से संबंध रखता है। आपने ऐसी जो अलग अलग स्पोर्ट्स होते हैं, अलग अलग टूर्नामेंट होते हैं, वो उनको नाम याद रखना है। फिलिंग द ब्लैंक्स में ही आ सकते हैं, फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं मतलब मैच द फॉलोइंग में ही आ सकते हैं, तो ये आपने ध्यान रखना है। आगे बोला है prime minister Modi has launched mission life in which state, ठीक है। तो बोला है कि जो प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में मिशन लाइफ लॉन्च किया है? हिमाचल प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, गुजरात में या मध्य प्रदेश में? तो कहां पे लॉन्च किया गया है आपका मिशन लाइफ? तो ये लाइफ मिशन लाइफ, ठीक है, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट इसका नाम है। तो ये कहां पे लॉन्च किया गया है? तो ये आपका आंसर आ जाएगा यार ऑप्शन नंबर बी, ये यूपी में लॉन्च किया गया है, ठीक है। आंसर आ जाएगा आपका option number B, Uttar Pradesh will be the right answer, ठीक है, Uttar Pradesh will be the right answer. Kanishk Malaysia पहुंच गया भाई, मलेशिया तो ऑप्शन में भी नहीं था मेरे को लगता है, ठीक है। आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
अगली बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो बोला कि which company has received India first micro category drone certification. तो बोला कि किस कंपनी को भारत का पहला माइक्रो कैटेगरी ड्रोन सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ है? तो किस कंपनी को प्राप्त हुआ है पहला आपका जो माइक्रो कैटेगरी ड्रोन सर्टिफिकेशन है, ये किसको प्राप्त हुआ है? आपका शिवायु एरोस्पेस को, आपका throttle aerospace system private limited को, आपका एरेस्ट्रिया एरोस्पेस लिमिटेड को, आपका अयध एरोस्पेस लिमिटेड को। तो यहाँ पे किसको प्राप्त हुआ है? मलेशिया जो लास्ट वाला कब था, अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके। तो यहाँ पे देखो आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, इसका आएगा एस्ट्रिया एरोस्पेस लिमिटेड को क्या मिल चुका है? भारत का पहला माइक्रो कैटेगरी ड्रोन सर्टिफिकेशन प्राप्त हो गया, मतलब ये छोटे छोटे ड्रोन बना सकेंगे, ठीक है, इनको इसका सर्टिफिकेशन मिल चुका है। अगला क्वेश्चन आपका रिलेट करता है कि which substance abundance on the moon has been mapped for the first time by the Chandrayaan 2 spectrometer of the ISRO. तो आपका चंद्रयान 2 से ये क्वेश्चन रिलेट कर रहा है, तो यहाँ पे आपने आंसर देना है। ओके ओके जी, सारे विश कर दो शिल्पा ठाकुर जी को हैप्पी बर्थडे, ठीक है, इन एडवांस। सो होप करता हूं कि ये साल आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है, आपको और आपके परिवार को सारी खुशी खुशियां मिले, ठीक है, और आपका ये जो बर्थडे है वो आपके लिए यादगार रहे, आपका टेस्ट क्लियर हो जाए, सबसे बड़ी खुशी आपके लिए यही रहेगी, ठीक है। तो सभी बोल देंगे इसी happy birthday to Shilpa Thakur. अगला क्वेश्चन देखो क्या बोल रहा है कि चंद्रयान 2 ने क्या बताया है किस चीज के बारे में, क्या मिला है सरफेस के ऊपर, जहां पे चंद्रयान 2 भेजा गया मून के सरफेस के ऊपर, तो क्या मिला है? नाइट्रोजन, आयरन, कैल्शियम या सोडियम। तो क्या देखने को मिला है? Option number D sodium will be the right answer. Answer क्या हो जाएगा? Sodium will be the right answer, ठीक है। तो बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन बोलता है कि as per the recent UNICEF report what percent of child marriages can fall down if higher education is provided to the girls. तो बोला कि हाल ही में यूनिसेफ की एक रिपोर्ट के अनुसार यदि लड़कियों को उच्च शिक्षा प्रदान की जाए तो कितने प्रतिशत बाल विवाह में कमी आ सकती है? तो बोले कितने परसेंट कमी आ सकती है आपकी चाइल्ड मैरिज में? तो 40%, 25%, 80% या 60%। तो कितने परसेंटेज तक की कमी आ सकती है? तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर सारे देंगे। देखो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे जो कमी देखने को मिल सकती है वो बोला गया कि 80% तक की कमी देखने को मिल सकती है। आंसर आ जाएगा आपका option number C will be the right answer, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा? Option number C is the right answer. 80% तक की कमी देखने को मिल सकती है, ये बोला गया है यूनिसेफ की रिपोर्ट के अनुसार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बोला गया कि which institute won the national intellectual property award 2021 and 2022, ठीक है। तो बोला कि किस संस्था ने राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा पुरस्कार 2021 और 22 जीता है? तो किसने जीता है? एम्स नई दिल्ली ने जीता है, आईआईटी बॉम्बे ने जीता है, आईआईटी बेंगलुरु, आईएससी बेंगलुरु ने जीता है या आईआईटी मद्रास ने जीता है? तो कौन से इंस्टीट्यूट ने जीता है ये जो अवार्ड है, आपने इसका मेरे को आंसर देना है। तो ये जो अवार्ड है ये कौन से इंस्टीट्यूट ने जीता है, ठीक है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी अवार्ड। तो ये देखो किसने जीता है, ये आपका आईआईटी मद्रास ने जीता है 2021 में भी और 2022 में भी, ठीक है। तो ये आपने ध्यान देना है, IIT Madras will be the right answer here, ठीक है। तो सभी ने आंसर देना आईआईटी मद्रास।
ओके ओके, सत्ताईस अक्टूबर को, तो भाई सत्ताईस अक्टूबर तो लेट है ना, तब कर देंगे मैं, तो अभी कर दूं सभी के आज। तो 75 में बोला हुआ है कि हु हैज इनॉग्रेटेड द आपका गाथा स्वराज की gallery in the Gwalior famous, ठीक है, एच एच महाराज जीवन राव सिंधिया म्यूजियम। तो बोला है कि ग्वालियर के प्रसिद्ध एच एच महाराजा जीवाजी राव सिंधिया संग्रहालय में गाथा स्वराज की गैलरी का उद्घाटन किसने किया है? तो द्रौपदी मुर्मू जी ने किया है, जगदीप धनखड़ ने किया है, रा, राजनाथ सिंह जी ने किया है या अमित शाह ने किया है, ठीक है। तो ये याद रखना, गाथा स्वराज की जो गैलरी है ये कहाँ पे देखने को मिली आपकी जीवाजी सिंधिया संग्रहालय में है। तो यहाँ पे जो ग्वालियर में देखने को मिलेगा, इसका उद्घाटन किसने किया है? तो यहाँ पे जो उद्घाटन है वो देखने को मिला आपका अमित शाह जी के द्वारा। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो हमारे क्या है होम मिनिस्टर है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। तो आगे बोला हुआ कि which country has withdrawn recognition of the Jerusalem as the capital of Israel. तो आपको पता है कि बहुत सारी कंट्रीज है जिन्होंने जेरूसलम को, ठीक है, हम अभी हम भी शायद अभी तेल अवीव भी मानते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा चेक कर लेना कि इंडिया किसको अनुमति देता है। तो यहाँ पर बोला है कि किस देश ने जेरूसलम यरूशलेम को इजराइल की राजधानी के रूप में मान्यता से देने से वापस ले लिया है? तो किसने लिया है? जापान ने, अफगानिस्तान ने, ऑस्ट्रेलिया ने, कनाडा ने, ठीक है। इन्होंने बोल दिया कि हम यरूशलेम को राजधानी इजराइल की नहीं मानते। तो किसने बोला है ये? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका ऑस्ट्रेलिया ने ये बात बोली है। तो आंसर आ जाएगा आपका option number C, Australia will be the right answer. Answer हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन बात करता है क्रिकेट से। तो यहाँ पे बोला हुआ है ईरानी कप के बारे में पूछा हुआ है कि rest of India has defeated which team to win the Irani Cup 2022 at the Saurashtra cricket stadium Rajkot. तो बोला है कि शेष भारत ने सौराष्ट्र क्रिकेट स्टेडियम राजकोट में किस टीम को हरा के ईरानी कप 2022 जीता है? बंगाल ने जीता है, विदर्भ ने जीता है, मुंबई ने जीता है या सौराष्ट्र ने जीता है? तो किसने जीता है ये? आंसर आ जाएगा इसका option number D, Saurashtra will be the right answer, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा? Saurashtra will be the right answer, ठीक है। ऐसा कर लेते हैं ना, आज current affairs को छोड़ के सभी के बर्थडे डेट पूछते हैं ना, उसी को फिर बना सभी को मैं एडवांस विश कर देता हूँ, ठीक है। सभी जब जिसका बर्थडे तब आएगा बता देना, कर देंगे विश, कोई यहाँ पे हम जा नहीं रहे कहीं पे। बात करते हैं 78 क्वेश्चन के बारे में। तो यहाँ पे बोला है कि वेस्टू वर्ष is widely celebrated in which state और यूटी। तो बोला कि जो वेस्टू वर्ष है वो किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में व्यापक रूप से मनाया जाता है? तो ये आपका गुजरात में मनाया जाता है, कोरला गोवा में, केरला में, अंडमान निकोबार में, कहाँ पे मनाया जाता है आपका ये जो दिवस है, ये आपने ध्यान देना है कौन सा आंसर हो जाएगा इसका। तो आपका जो बेस्टू वर्ष है वो किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, व्यापक रूप से मनाया जाता है। तो कहाँ पे मनाया जाता है? तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, गुजरात में ये देखने को मिलता है। सारे आंसर पे ध्यान देंगे, आंसर आ जाएगा option number A will be the right answer है, ठीक है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि what is the name of the mascot unveiled for the 2023 FIFA women's world cup. हम मेंस के ऊपर ध्यान देते हैं, वुमेन्स के ऊपर ध्यान नहीं देते, और क्वेश्चन आया था वुमेन्स के ऊपर, जिस तरह से पहले भी क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, एशिया कप के ऊपर क्वेश्चन आया था वुमेन्स का, एंटी अलाइड में शायद क्वेश्चन आया हुआ था ये। तो बोला है कि 2023 फीफा महिला विश्व कप के लिए अनावरण किया गया शुभंकर का नाम क्या है? तो नाम क्या है उसका? पोक्यो है, तजुनी है, नीना है या अप्पू है? तो क्या नाम है उसका? बहुत ही बढ़िया, मैक्सिमम बच्चों का सही आंसर देखने को मिला, तो उसका नाम क्या है? तजुनी, that is option number B will be the right answer. नाम याद रखना सभी ने ये। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में, तो बोला है कि which state has launched a Mahatma Gandhi rural industrial parks scheme. तो बोला है कि किस राज्य ने महात्मा गांधी ग्रामीण औद्योगिक पार्क योजना का शुरुआत करी है? तो किसने करी है? हरियाणा ने, छत्तीसगढ़ ने, असम ने या बिहार ने? ठीक है, तो यहाँ पे मतलब पार्क बनाए जाएंगे, तो यहाँ पे किसने बोला है कि पार्क बनाए जाएंगे औद्योगिक पार्क, तो कौन से स्टेट ने बोला है ये? तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी छत्तीसगढ़, यहाँ पे सही आंसर आ जाएगा, छत्तीसगढ़ बनाया जाएगा, छत्तीसगढ़ राज्य बनाएगा पार्क। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा option number B will be the right answer. अगला आपकी थीम से रिलेटेड है, तो बोला है कि what is the theme of the website launch to enable citizens to contribute for the armed forces battle casualties welfare fund. ठीक है, तो आपको पता है कि जो अलग अलग कैजुअलिटीज होती हैं, तो आर्म फोर्सेज में बहुत ज्यादा कोई शहीद हो जाते हैं या कोई डिसेबिलिटी हो जाती है, तो उनको वेलफेयर के लिए, ठीक है, फंड बनाया गया जिसका नाम क्या है आपका, ये, ये नाम याद रखना कि arm force armed forces battle casualty welfare fund. तो बोला है कि इसके लिए क्या उन्होंने क्या रखा है कि नेम क्या है इस फंड का, नाम बताना इस फंड का नाम क्या है। तो बोला कि धरती माँ के सपूत है, भारत माँ के सपूत है, माँ भारती के सपूत है, या फिर माँ भारती के बहादुर सपूत है। तो यहाँ पे बताना है कि इस नाम क्या है इसका। देखो इसका जो नाम है वो आपका देखने को मिलेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, माँ भारती के सपूत is the name of the website. ठीक है, तो यहाँ पे नाम क्या है, माँ भारती के सपूत is the right answer, that is option number C is the right answer here. तो ये भी कटोच ने बिल्कुल सही आंसर दिया है, ठीक है, बाकी भी पूजा का भी बिल्कुल सही है। बात करते हैं, नहीं पूजा ने तो 86 76 दिया है। आगे बात करते हैं 82 के बारे में, तो बोला है कि ईसीआई, ठीक है, election commission of India launched which radio series in collaboration with the All India Radio for vote awareness. ठीक है, तो यहाँ पे बोला है कि यहाँ पे ईसीआई ने मतदाता जागरूकता के लिए ऑल इंडिया रेडियो के सहयोग से कौन सी रेडियो श्रृंखला शुरू की है। वोट करें, मत डालो, अपनी पसंद का चुनाव करें, ठीक है, आपका मतदाता जंक्शन। ठीक है, तो बताना है आपने कि आपने कौन सी उन्होंने श्रृंखला शुरू करी है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा, आंसर आपका देखने को मिलेगा आपका ऑप्शन नंबर डी, मतदाता जंक्शन। ठीक है, ये कोलैबोरेशन देखने को मिली है, ये आपने ध्यान देना, आंसर आ जाएगा option number D is the right answer. अगला क्वेश्चन इजी है, पढ़ा हुआ होगा आपने। CBI launch the operation to dismantle drug networks with with international linkage. ठीक है, तो बोलते हैं कि सीबीआई ने अंतरराष्ट्रीय संबंधों वाले ड्रग नेटवर्क को नष्ट करने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया, ऑपरेशन का नाम बताना है। ऑपरेशन काइट है, ऑपरेशन बिरार है, ऑपरेशन गरुड़ है, ऑपरेशन ईगल है। तो ऑपरेशन का नाम बताना है कि इस ऑपरेशन का नाम क्या है।
तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? इसका आंसर देखने को मिलेगा आपका ऑपरेशन गरुड़ा। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा? Option number C is the right answer. Answer आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इस बार एबी कटोच ने आंसर दिया है क्या? भाई ने हाँ दिया है, तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा option number C Garuda will be the right answer. बात करते हैं 84 के बारे में, तो बोला है prime minister Narendra Modi laid the foundation stone of the bulk drug national park in which state. ठीक है, तो ये आपसे ही रिलेट करता है। तो बोला कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला रखी है? तो कहां पे रखी है बल्क ड्रग पार्क की आधारशिला? हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, त्रिपुरा में या गुजरात में? तो कहां पे रखी गई है? सभी का ये आंसर सही होना चाहिए। तो ये यहाँ पे हिमाचल प्रदेश के ऊना में देखने को मिला है, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका? Option number A is the right answer. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है <clears throat> कि Who won the 2022 UN Refugee Award? ठीक है, तो बोला है कि 2022 संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी पुरस्कार किसने जीता, किनको मिला है ये? निशा गुप्ता को, एंजेला मर्केल को, आपका बीवी सनेवाल को या हिलेरी क्लिंटन को? तो ये किनको मिला है? तो ये अवार्ड जाता है किनको? Angela Merkel. That is option number B will be the right answer. Answer हो जाएगा 85 का B will be the right answer. ठीक है, तो आंसर बी बहुत सारे बच्चों ने दिया, बहुत ही बढ़िया। बात करते हैं 86 के बारे में, तो यहाँ बोला है कि which institution release the poverty and share prosperity report. ठीक है, ये क्वेश्चन फिर से क्या हो चुका है, रिपीट हो चुका है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका? Option number B World Bank is the right answer. तो यहाँ पे भी किसी ने अगर गलत कर दिया नहीं ये, ठीक है, तो फिर अपने मुंह पे एक चांटा मार लेना, क्योंकि ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्या है, B will be the right answer. अगला बोला है कि आपका मिनिकोय, ठीक है, यहाँ पे एम है, मिनिकोय, तुंडी बीच एंड आपका Kadmat beach which were added to the list of the blue flag beaches. तो ये अभी ध्यान रखना है कि ब्लू फ्लैग बीचेस में किसको ऐड किया गया है, तो क्या नाम है उनका, मिनिकोय, थुंडी बीच और कदमत बीच, इनको ऐड कर लिया गया आपके ब्लू फ्लैग बीचेस में। बोलते हैं कि कहां पे लोकेट करते हैं, तो अगर आपको यही पता है कि आपका मिनिकोय कहां पर है, आप इसका आंसर इजीली दे पाओगे। लक्षद्वीप में, केरला में, महाराष्ट्र में या अंडमान और निकोबार में, तो आपको कहां पर देखने को मिलता है मिनिकोय। तो अगर आप इसको आंसर दे पाएंगे तो बहुत इजी क्वेश्चन हो जाएगा आपके लिए। देखो ये आपको देखने को मिलता है लक्षद्वीप में, तो आपका आंसर मतलब लक्षद्वीप के आसपास, तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, option number A is the right answer. ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा, option number A is the right answer. ठीक है, बात करते हैं 48 क्वेश्चन के, 88 क्वेश्चन के बारे में। यहाँ पर पूछा है कि आपका dragon fly the recent project of NASA was launch to explore the which planet. तो बोला कि नासा का हालिया परियोजना ड्रैगन फ्लाई किस ग्रह का पता लगाने के लिए शुरू की गई है? तो शुक्र है, मंगल है, शनि है या बृहस्पति है। इंग्लिश में भी देख लेते हैं, वीनस है, मार्स है, सैटर्न है, जुपिटर है। तो कहां पे लॉन्च किया गया है, किस चीज को पता लगाने के लिए ड्रैगन फ्लाई को लॉन्च किया है, कौन सी जगह का पता लगाने के लिए? तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी सैटर्न, ठीक है। तो सैटर्न के सरफेस को एक्सप्लोर करने के लिए इसको लॉन्च किया गया ड्रैगन फ्लाई को। आंसर आ जाएगा आपका option number C will be the right answer, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. बात करते हैं 89 क्वेश्चन के बारे में, तो यहाँ पर बोला है आपका Asola Bhatti wildlife sanctuary where leopards were spotted is located in which state और यूटी। तो बोला हुआ है कि असोला भट्टी वन्यजीव अभयारण्य जहां पे तेंदुए देखे गए थे वो किस राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में है? तो पश्चिम बंगाल में है, न्यू दिल्ली में है, असम में है या फिर झारखंड में देखने को मिलता है। तो आपका कहाँ पे देखने को मिलता है? आपका असोला भट्टी वन्यजीव अभयारण्य। देखो ये आपका देखने को मिलता है, बहुत ही सही है, आईवी कटोच का आंसर बिल्कुल सही है, option number B New Delhi में देखने को मिलता है आपका असोला भट्टी वन्यजीव अभयारण्य, ठीक है। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. आगे बोला कि what is the name of the new generation medium range ballistic missile which was recently test fired. तो बोला है कि नई पीढ़ी की मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल का नाम क्या है जिसका हाल ही में परीक्षण किया गया है? गगन प्राइम है, आकाश प्राइम है, आपका न, आपका नरा, नरन प्राइम है या फिर अग्नि प्राइम है। तो इसको तो आंसर सभी को बताना चाहिए, इसका आंसर क्या आ जाएगा? Option number D Agni prime, ठीक है। तो इसका अभी भी हाल ही में लॉन्च हुआ था, तो Agni prime will be the right answer here, ठीक है। Option number D will be the right answer. बात करते हैं नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन के बारे में, बोला कि what is the theme of the world polio day 2022। तो विश्व पोलियो दिवस 2022 का विषय क्या है? तो यहाँ पे बोला हुआ है कि healthier future for mothers and child children, eradication of polio, better and better future या फिर पॉजिटिव प्रेगनेंसी। तो यहाँ पे क्या है थीम है आपकी जो पोलियो डे है, ठीक है, जो विश्व पोलियो दिवस है 2022 का विषय क्या था? तो क्या विषय था इसका आंसर आ जाएगा option number A healthier future for mothers and children. तो यहाँ पे आंसर क्या देखने को मिलेगा आपका? Option number A will be the right answer here. अगला बात करते हैं 92 क्वेश्चन के बारे में, ठीक है। यहाँ पे आपसे देखो क्या पूछा गया है कि skilling of girls in non traditional livelihood has been included in which flagship scheme. बोला है कि गैर पारंपरिक आजीविका में लड़कियों की कुशलता को किस प्रमुख योजना में शामिल किया गया है? प्रधानमंत्री मातृ मातृ वंदना योजना, पोषण अभियान, बेटी बढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या फिर आपका राष्ट्रीय महिला कोष। तो कौन सी योजना है इस? देखो इस योजना का आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, ठीक है। तो यहाँ पे skilling of girls in non traditional livelihood, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा? बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, आंसर आ जाएगा option number C will be the right answer. अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि आपका कैरोलिन बेर्टोजी, मोर्टिन मेंडल या फिर आपका के बैरी शार्पलेस। तो ये अगर आपने पढ़ा है तो इसका आंसर बिल्कुल सही दे पाओगे क्योंकि मैंने को ट्रिक के थ्रू करवाया हुआ है। तो क्या बोला आपका? कैरोलिन बोला हुआ है, आपका मेंडल पूछा हुआ है और के बैरी शार्पलेस पूछा हुआ है। Have jointly won the Nobel Prize 2022 in which category? Physics, chemistry, medicine या लिटरेचर। तो कौन सी कैटेगरी में इनको 2022 का नोबेल पुरस्कार मिला है? ठीक है, हाँ मैंने ही पढ़ाया है तो बताओ जल्दी से। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, केमिस्ट्री की फील्ड में दिया गया है, ठीक है। तो आपने याद रखना है, यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number B will be the right answer. सभी का यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, 92 का, 93 का मैक्सिमम बच्चों का सही है, हाँ सभी का ही सही है, बहुत ही बढ़िया। क्लिक केमिस्ट्री बहुत ही बढ़िया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर 94 बोला है कि which state UT release the आपका समृद्धि और one time property tax amnesty scheme. तो बोला है कि किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने एक मुश्त संपत्ति का माफी योजना, संपत्ति कर माफी योजना समृद्धि जारी करी है। तो यहाँ पे न्यू दिल्ली ने, आंध्र प्रदेश ने, गुजरात ने या जम्मू कश्मीर ने, तो किसने शुरू करी है आपकी समृद्धि वन टाइम आपका क्या है प्रॉपर्टी, आपको मतलब यहाँ पे क्या मिलेगा, रिलैक्सेशन मिलेगी। तो ये जो योजना है ये किसने शुरू करी है, ये आपने इसका आंसर देना है। तो ये योजना किसने शुरू करी है, तो यहाँ पे आंसर क्या देखने को मिल रहा है, ओके ओके कोई बात नहीं, नेट स्लो चल रहा है तो इसको बाद में भी आप देख सकते हो, बट अभी इसका आंसर देंगे कहाँ पे देखने को मिली है, तो ये आपका देखने को मिला न्यू दिल्ली में। तो ये आपने आंसर देना है option number A, New Delhi will be the right answer here, ठीक है, न्यू दिल्ली सही आंसर हो जाएगा इसका। आगे बोला हुआ है कि which actor will be the first to film in the space, तो ये तो पता होना चाहिए जो फैन होंगे इनके। तो बोला है कौन सा अभिनेता अंतरिक्ष में फिल्मांकन करने वाला पहला व्यक्ति होगा, तो यहाँ पे जॉनी डेप होंगे, आपका ड्वेन जॉनसन होंगे, वेल किल्मर होंगे या फिर टॉम क्रूज होंगे। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा आपका option number D, Tom Cruise will be the right answer here. Answer आ जाएगा टॉम क्रूज, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, ठीक है, अगला क्वेश्चन पे ध्यान देंगे सारे। तो यहाँ पे पूछा गया कि as per the recent government data which state has the highest gap in the infant mortality rate between the boys and girls in 2020, ठीक है। तो आपसे पूछा होगा कि हाल के सरकारी आंकड़ों के अनुसार 2022 में किस राज्य में लड़कों और लड़कियों के बीच में शिशु मृत्यु दर में सबसे अधिक अंतर देखने को मिला है, ठीक है। तो कहां पे देखने को मिला है, हरियाणा में, बिहार में, छत्तीसगढ़ में या उड़ीसा में? तो कहां पे सबसे ज्यादा अंतर देखने को मिला है, तो यहाँ पे आपका देखने को मिला है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। तो आंसर आ जाएगा आपका option number C, Chhattisgarh will be the right answer. Answer क्या आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। 96 का आंसर आएगा option number C, Chhattisgarh will be the right answer. आगे बात करते हैं कि which union ministry is associated with the one nation one grid one frequency and one national load dispatch centre. तो बोला है कि कौन सा ऐसा इंस्टीट्यूट है जो one nation one grid one frequency one national load dispatch centre से जुड़ा हुआ है। तो कौन जुड़ा हुआ है, ministry of science and technology, ministry of electronics and IT, ministry of power या मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन। तो कौन से जुड़ा हुआ है इससे, तो ये आपने ध्यान देना है। इसका आंसर हो जाएगा option number C, ministry of power, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ पावर, पावर की ministry will be the right answer here, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है इस क्वेश्चन के बारे में। अगला बात करता है 98 के बारे में। यहां पर बोला हुआ है कि the Indian Navy conducted an offshore security exercise named dash in the offshore development area of the Kakinada.
तो बोला कि भारतीय नौसेना ने काकीनाडा के आपके अपतटीय विकास क्षेत्र में डैश नामक एक अपतटीय सुरक्षा अभ्यास का आयोजन किया है। उसका नाम क्या है? मिलन है, प्रस्थान है, आपका अपहरण है या फिर जिमेक्स है। तो यहाँ पे आंसर क्या आ जाएगा इसका? इसका आंसर देखने को मिलेगा बहुत ही बढ़िया, ऑप्शन नंबर बी, इसका आंसर आ जाएगा Prasthan. Prasthan will be the right answer, option number B will be the right answer here. अगला क्वेश्चन बात करता है क्वेश्चन नंबर 99 पे बोला हुआ Nobel prize 2022 in dash awarded to the Van S आपका वर्नेक, डुगलस डब्ल्यू डायमंड या फिलिप एच आपका डाइविग। तो यहाँ पे किसको दिया गया है, कौन सी फील्ड में दिया गया है? स्पोर्ट्स में, हिस्ट्री में, इकोनॉमिक्स में, फिजिक्स में। तो ये भी मैंने करवाया है ट्रिक के थ्रू, ठीक है। तो आपने आंसर देना, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, इकोनॉमिक्स में फील्ड में दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपने ध्यान देना है, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि India has emerged as the largest producer of the sugar in world in October 2022। बोला India is dash largest sugar exporter to the world. तो बोला कि अक्टूबर 2022 में भारत दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उत्पादक बनकर उभरा है। भारत दुनिया में डैश सबसे बड़ा निर्यातक, चीनी निर्यातक है, ठीक है, मतलब जो एक्सपोर्ट करता है। तो सेकंड है, सेवंथ है, फिफ्थ है या फोर्थ है। तो कौन से नंबर पे देखने को मिलेगा आपका भारत? तो यहाँ पे भारत आपका देखने को मिलेगा सेकंड प्लेस के ऊपर, ठीक है। आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आंसर हो जाएगा आपका option number A will be the right answer. Second rank है भारत का, ठीक है, फर्स्ट ब्राजील है, बहुत बढ़िया। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। तो ये थे हमारी आज की मैराथन सीरीज जहां पे हमने डिस्कस किए September और October के करंट अफेयर सेशन को, अलग अलग क्वेश्चंस को। तो होप करता हूँ आपको सेशन पसंद आया होगा, अच्छा लगा हो तो देखो लाइक करके जाना, ठीक है। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया, जो पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को शेयर कर देना ताकि बाकी बच्चों तक भी ये सेशन पहुंच सके। और किसी को हमारे कोर्सेज को बाय करना है तो HP Patwari के लिए आपका एक वीक का टाइम रखा गया है। इस वीक के अंदर कोई भी बाय करना चाहता है वो बाय कर सकता है। इस वीक के बाद ये कोर्स बंद कर दिया जाएगा। बारह सौ रुपए में आपको ये कोर्स मिल रहा है, तो कोई भी बाय करना चाहता है जल्दी से जाओ Nimbus career app पे, वहां पे जाके आप इसको बाय कर सकते हो। उसके अलावा आप बाकी कोर्सेज को भी देख सकते हो। कहाँ पे जाना है, Nimbus career app पे जाना है। सो होप सो सेशन पसंद आया होगा। सेशन की जब पीडीएफ चाहिए होगी तो कहाँ पे जाना है, हमारा Telegram Group है HP Studies 01, यहाँ पे आप जाके हमारे जो सेशन की पीडीएफ उसको देख सकते हो। कोई भी हमसे बात करनी है, कोई क्वेरी है तो कॉल कर सकते हो आप 7814846248 पे, ठीक है। सो मिलेंगे अगले सेशन में। सेशन अच्छा लगा हो तो सभी ने कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में कब बताना है, जब हमारी वीडियो खत्म हो जाएगी, कैसा आपको आज का सेशन लगा। इसके बाद बात करेंगे अगले दो मंथ के जो पिछले होंगे उसको पहले तैयार करके आना। अगले सैटरडे को ये सेशन होगा, तो मैंने आपको बता दिया है कि आप पिछले दो जो मंथ होंगे उनके के बारे में आपने बताना है कि वो जो करंट अफेयर है वो आपने किस तरह से करने हैं, ठीक है। तो उसका सेशन लिया जाएगा आपका। तो अभी हुआ है आपका September और October, इसके बाद के जो दो है आपका अगस्त और जुलाई, तो इसके याद करके आना, मतलब पढ़ के आना, उसको हम डिस्कस करेंगे अगले सेशन में, ठीक है।
ओके ओके, हम गिफ्ट कर देंगे, एक हमारा टेस्ट होने वाला है, उस पर अगर आप अच्छे मार्क लेके आते हो तो आपको हम श्योरली कुछ ना कुछ गिफ्ट देंगे। अगले सैटरडे को टेस्ट होने वाला है, तैयार रहना टेस्ट के लिए, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में, till then good night, see you soon and all the best for your exam.